ये देखिए पहला वो चीज़ जो कि हमें आपको chandrayaan से रिलेटेड नहीं है, लेकिन उसके अराउंड की चीज़ है कि इस बार इसरो ने आपको chandrayaan से पहले, मतलब कि आपको अगस्त से पहले कौन-कौन सा स्पेस क्राफ्ट भेजा है वो आपको पता होना चाहिए। डेट के हिसाब दिया हुआ है, पीएसएलवी कौन सा है, ये सब आपको यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो अकॉर्डिंगली आप इसका नोट्स बना सकते हैं, बिकॉज ये आपको एग्जामिनेशन में आते रहता है, तो आपको पता होना चाहिए। इसमें कुछ बताने वाली बात है नहीं, तो इसमें मैं ऐसे खोल के कुछ को बताऊंगा नहीं कि ये जीएसएलवी है, ये, ये आरएलवी है, तो ये कुछ बताने वाली बात नहीं है। और इसका ऑब्वियसली जो हमारा डिफरेंट टॉपिक होता है, जिसमें कि मैंने different technologies of the space जो कि इंडिया यूज़ करता है, उसको मैं आपको ऑलरेडी उसको बता चुका हूँ, तो फिर से यहाँ पे इसको रिपीट करने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है। बस आप ये नोट कर सकते हैं कि कौन सा हम लोग का नंबर चल रहा है, जैसे यहाँ पे P S L V C fifty five से कब लॉन्च हुआ था, इसमें क्या हुआ था, बस ये पता होना चाहिए, ठीक है। चलो आगे आते हैं। अब आता है मेन टॉपिक जिसके लिए हमने आज, जिसके लिए हमने आपको आज का क्लास स्टार्ट किया है। तो chandrayaan 3, अगर हम आपसे, अगर मान लीजिए आपको अभी पूछ दिया जाए, जैसे आपके मम्मी पापा पूछ दिए, क्योंकि आपको ही पता है कि chandrayaan को लेकर कितना एक्साइटमेंट है पूरे देश में, आपसे आपके दादा दादी पूछ सकते हैं, मम्मी पापा पूछ सकते हैं, आपके छः साल के बच्चे पूछ सकते हैं, घर में जो भी है, भतीजा भांजा कोई भी, तो आपको चीज़ें एटलीस्ट बेसिक चीज़ों पे पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली ये टूटता कैसे है। तो chandrayaan 3 है क्या, ये रॉकेट है, स्पेस क्राफ्ट है, ये क्या है? तो ये हम बोलेंगे ये एक मिशन है, ठीक है। जैसे होता है कि हमको वर्ल्ड कप 2023 जीतना है, ये हमारा मिशन है। अब वर्ल्ड कप के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे Indian cricket team, Indian cricket team के अंदर बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं, Virat Kohli, Rohit Sharma, accordingly you get the idea. वैसे ही आपको ये मिशन आपको टूटता है अलग-अलग चीज़ों में। अब वो तीन बेसिक आप इसके जंक्चर समझ सकते हैं जिसके थ्रू ये बनता है, स्ट्रक्चर बोल सकते हैं इसको, वो है आपको प्रोपल्शन मॉड्यूल, लैंडर मॉड्यूल और रोवर। अब ये क्या क्या है इसको हम लोग पहले फोटो से देख लेते हैं, उसके बाद उस पर बात करेंगे। तो देखिए प्रोपल्शन मॉड्यूल में हम लोग कहीं ना कहीं देखते हैं वो सेम फोटो जो कि जनरली रॉकेट से उड़ते हुए जाता है, उसको हम लोग बोल सकते हैं कि ये इसका पार्ट है, ठीक है, ये कंप्लीटली ये नहीं, इसका पार्ट है, ये समझ जाइएगा, ठीक है। दूसरा है आपको लैंडर मॉड्यूल, ठीक है, ये आपको क्या है जो कि मून पे लैंड करेगा, ठीक है। और आपको ये तीसरा क्या है, ये आपको वहां पे जो सरफेस पे लैंडर में से जो हम लोग बचपन में खेलते थे ना एक आपको कार, रिमोट कार, समझिए उस रिमोट कार का थोड़ा बड़ा वर्जन, ठीक है, वो आपको वहां पे चलेगा। अब इसको बस अंतर यह है कि वो हमारा जो रिमोट कार होता था वो बस चलता था, इसमें बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करने के लिए मशीन्स लगे हुए जो कि वहां के सॉइल से एंड अलग अलग चीज़ हम लोग बाद में कवर करेंगे, अलग अलग चीज़ों को एक्सपेरिमेंट करेगा, ठीक है। तो इतना हम समझ गए कि chandrayaan मिशन है और ये तीन तरीके से टूटता है। फोटो हमने देख लिया कि क्या क्या होता है, तो ये हमें एक बेसिक आइडिया लग गया। तो हमसे कोई पूछता है कि chandrayaan क्या है, तो हम इतना बता सकते हैं कि ये आपको एक ऐसा मिशन है जिसमें कि इसरो ने आपको रॉकेट के थ्रू मून पे आपको चीज़ों को भेजा है, जिसमें कि वो तीन पार्ट है, आपको प्रोपल्शन, फिर लैंडर और रोवर। ठीक है, इतना हमारा क्लियर हो गया। अब आते हैं आगे, देखते हैं कि आगे यहाँ पे क्या बातें हो रही है। अब देखो, ये मैंने एग्जैक्टली सेम चीज़ क्यों दिया है यहाँ पे, यहाँ पे मैंने इसलिए दिया है कि मैं आपको यहाँ पे मैच करने के लिए खुद पे देखता हूँ कि जैसे मैंने अभी आपको जो पढ़ाया है वो आपको समझ में आया कि नहीं आया, तो आप खुद में मिला के देखो कि पीएम इससे मिलेगा या इससे मिलेगा या इससे मिलेगा, एलएम इससे मिलेगा या इससे मिलेगा, ताकि आप जो भी अभी पढ़ रहे हो वो आपका दिमाग में क्लियर हो जाए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्लियर होना। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं, क्योंकि फिर से इस पर ज़्यादा टाइम नहीं देना। ये फिगर देखो, मैं बहुत सारे फिगर यूज़ किया हूँ, तो ये फिगर आपको ये हमेशा आ, आ, इस्तेमाल हमेशा आते रहेगा। तो Chandrayaan 3 consist of an इंडी, ये वर्ड याद रखना, ठीक है। ये हमारे पास Chandrayaan 2 से पहले नहीं था, ये 2 से आया है। ये जैसे मान लो 1 में, चलिए 1 में तो लैंडर था ही नहीं, वो तो ऑर्बिटर था, और उसके बाद वो सब आएगा, घबराओ मत, हम लोग सारे इन्फॉर्मेशन यूज़ करेंगे कि 1 में क्या था, 2 में क्या था, 3 में क्या था। यहाँ पे हमने इंडिजिनस लैंडर यूज़ किया है, ये लैंडर मॉड्यूल यूज़ किया है, प्रोपल्शन मॉड्यूल यूज़ किया है, ये तो ये याद रखिएगा, हमने कहीं भी किसी से कोई हेल्प नहीं ली, मतलब इसका मतलब ये नहीं कि कहीं से कोई भी हेल्प नहीं लिया, लेकिन जो बेसिक इक्विपमेंट्स है वो हमारे इंडिजिनस है। ये सब कुछ हमें पता होना चाहिए, एग्जामिनेशन में दे देगा कि 70% of the equipment is made by India and 30% is imported by, imported या टेकन फ्रॉम द अमेरिकन या कुछ भी इस टाइप से, तो नहीं, वो गलत हो जाएगा। ठीक है, the lander and the rover will have a scientific payloads to carry out experiment. ठीक है, अब जो लैंड मून पे गिर रहा है और जो उसमें से गाड़ी निकल रहा है रोवर, उन दोनों में एक्सपेरिमेंट करने के बहुत सारे चीज रखे हुए हैं। मिशन एम्स टू, मिशन का एम्स क्या है? हाँ, तो एक तो सबसे बड़ा एम क्या है, soft landing on the lunar surface, एक ये है। दूसरा and have the rover conduct experiment, मतलब कि समझिए तो ये पूरा प्रोसेस एक साइंटिफिक एडवेंचर है, एडवेंचर नहीं वेंचर बोल लीजिए, साइंटिफिक वेंचर है, ताकि हम अपने आ, स्पेस रिसर्च को एक्सटेंड कर सके, वहां पहुंचा सके जहां पे आज बड़े-बड़े आपको स्पेस एजेंसी एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, तो अब ये सॉफ्ट लैंडिंग क्या होता है, ये कौन-कौन से एक्सपेरिमेंट होते हैं, मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा, आगे कवर्ड है तो वहां पे हम लोग कवर कर ही लेंगे। यहाँ पे पिक्चर्स दिया हुआ है आपको, ये देखिए लैंडर प्लस रोवर यहाँ पे लिखा हुआ है, और ये अकेले प्रोपल्शन मीडियम लिखा, मॉड्यूल लिखा हुआ है, मतलब कि इसमें आपको लैंडर और रोवर दोनों है, और इसमें सिर्फ प्रोपल्शन मॉड्यूल है जो कि आपको वहां मून से जब 100 किलोमीटर ऊपर रहेगा तो आपको ये दोनों अलग हो जाएगा। ये कब होगा, कैसे होगा, हम लोग आगे देखेंगे। ठीक है।
तो हम लोग को एक जनरल आइडिया मिल चुका है कि क्या हो रहा है यहाँ पे। अब इस फोटो को देखिए कि फैक्ट्स एंड फिगर्स। अब देखिए सारे फैक्ट्स को याद करना मैं तो सजेस्ट नहीं करता हूँ कि अब मास, मैं इस बात से इनकार नहीं करूँगा कि कोई कोई एग्जाम में ये सब भी आ जाता है, लेकिन ये आपकी पर्सनल चॉइसेस है। अगर आप डेटा थोड़ा क्रंच कर सकते हैं तो कर लीजिए, क्योंकि ये one of the historic moment है हमारे पूरे कंट्री के लिए। तो ये डेटा थोड़ा अदर जी, जैसे मान लीजिए शुरू वाले पन्ने में आपको दिखाया था मैंने पीएसएलवी के जो अलग अलग या जीएसएलवी के जो अलग अलग रॉकेट थे, तो उसके डेटा उतना याद करने के लिए ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो ऐसा हमेशा होते रहता है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट, वेदर सैटेलाइट, ये सब होते रहता है। लेकिन ये वन ऑफ द इवेंट है, तो इसके सारे डेटा अगर हमें पता हो तो ठीक है, लेकिन फिर भी इसका मतलब ये नहीं कि आप लंबाई चौड़ाई सब कुछ नापने लगे, बिकॉज अगर आता है तो उस दिन आप अपना बैड लक मान के छोड़ दीजिएगा, अदरवाइज मैं क्या ही बोलूँ, बिकॉज ऐसे डेटा हम कितना रट सकते हैं, ठीक है। डेस्टिनेशन कहाँ है? मून है। नाम क्या है? chandrayaan 3 है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा, ठीक है। फिर लॉन्च साइट कहाँ से हुआ है? सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा। फिर लैंडिंग साइट कहाँ है? तो मून साउथ पोल। ये सब फैक्ट्स है, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मिशन लाइफलाइन क्या है? तो 14 अर्थ डे, इसको हम लोग वन लूनर डे भी कहते हैं। दोनों तरीके से एग्जाम में दे सकता है कि आ, आपको जो प्रोजेक्ट कितने दिन के लिए, तो वन लूनर डे। आप सोचिएगा नहीं नहीं वहां तो 14 लिखा हुआ था, लेकिन यहाँ के दोनों यूनिट अलग है, 14 अर्थ डे और एक लूनर डे। मिशन कंपोनेंट्स जो हमने पहले पन्ने में किया, propulsion module, lander, rover, launch vehicle जो किससे लॉन्च हुआ है। देखिए यहां पे आप थोड़ा कंफ्यूज कर जाइएगा प्रोपल्शन मॉड्यूल में और लॉन्च व्हीकल में। लॉन्च व्हीकल जो अपना होता है वो आपको आ, वो जो रॉकेट वाला शेप दिख रहा था वो लॉन्च व्हीकल है, उसके अंदर प्रोपल्शन मॉड्यूल है, ठीक है। उसके साथ जुड़ा हुआ आपको लैंडर एंड रोवर है, ठीक है। तो प्रोपल्शन मॉड्यूल को और आप रॉकेट को सेम ना समझे, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना चाहिए। और रॉकेट कौन सा है? G S L V M K three, ये याद रखिएगा। ये क्वेश्चन आ सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ पे भी आपको कुछ कुछ डेटा दिए हुए, अगेन वही हाइट चौड़ाई बात वाली बात है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इतना इंपॉर्टेंट है, लेकिन एक बार अगर याद कर जाते हैं तो अच्छा है वजन और ये सब, बिकॉज आने को आ सकता है, ठीक है, कि 3900 के जी 43 मीटर, तो एक बार ही बस याद करना, उसके बाद आपको नहीं याद करना है। अब ये आता है कि इस पे जो लैंडर है उसका नाम क्या है, तो लैंडर का नाम है विक्रम, ठीक है। अब देखो विक्रम जो था, जिसे हमने एक, आ, वो देखा था आ, बचपन में एक सीरीज आता था विक्रम बेताल, ठीक है। अब विक्रम बेताल में क्या होता था कि आपको जो बेताल होता था वो हमेशा एक क्वेश्चन पूछता था हाँ कि विक्रम बताओ ये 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 इसका आंसर क्या होगा, और विक्रम अपने ज्ञान से उस चीज़ का आंसर दे देता था। उसके पास इतना ज्ञान था कि वो ऐसा हो ही नहीं सकता था कि किसी क्वेश्चन का उसको आंसर पता ना हो। तो मैं क्यों बता रहा हूँ, देखो इसका कोई रीजन है कि यहाँ जो अपना विक्रम है लैंडर, इसके अंदर से निकलता है रोवर जिसका नाम है प्रज्ञान। तो जो हमने अभी स्टोरी, अ, स्टोरी बताया उसमें क्या था कि विक्रम के अंदर से ज्ञान निकल रहा था, वैसे ही यहाँ पे विक्रम के अंदर से प्रज्ञान निकल रहा है। तो आपको ये आइडिया लग जाएगा कि ऐसी चीज़ों को याद रखना है। ये मैंने इसलिए इतना कहानी बनाया क्योंकि एग्जामिनेशन में बहुत हाई चांस है कि ये क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन वहाँ पे आप कंफ्यूज कर जाएगा एग्जामिनेशन के दिन के या लैंडर विक्रम था कि प्रज्ञान था, ये याद ही नहीं आ रहा। लेकिन अब अगर स्टोरी से याद रखिएगा तो शायद फिर कभी नहीं भूलने वाले, फिर आपका वो हमेशा आपको याद रहेगा, ठीक है। तो ये बात आपके हो गए, ये हमारा, अ, इन जनरल आपको जो डेटा था वो हमारा यहाँ पे खत्म होता है, ठीक है। आ, यहाँ पे मैंने क्या डेटा, अच्छा ये ट्रैवल ड्यूरेशन, हाँ ये भी आ सकता है, इसलिए ये, ये वाला पिक्चर लिया था कि कितने, अ, दिन लगे इसको, और लॉन्च डेट और रीचिंग डेट, ये सारे डेटा आपके हाथ में होने चाहिए, बिकॉज आपको, अ, ये, ये सब डेटा आपको, हमारे पास क्या हो गया, वेट हो गया, डिस्टेंस हो गया, अ, टाइम टेकन, अ, फिर वहाँ पे कितने दिन का एक्सपेरिमेंट है जो कि लूनर डे बोला हमने, या 14 अर्थ डे बोला, फिर आपको इसका बजट कितना है, तो और ये कौन सा, अम, रॉकेट से छोड़ा गया है, तो ये सारे आपका हमारे पास बेसिक डेटा है जो कि हमारे पास होना चाहिए, ठीक है। और ये आपको लास्ट में मैंने वही दिखाया कि देखो, अ, ये विक्रम हो गया, विक्रम के ज्ञान में से निकला, अ, प्रज्ञान, आपको, अ, जिसे हम लोग रोवर बोलेंगे। देखो रोवर का, अ, व्हील्स है जो कि वहां पे चल चल के एक्सपेरिमेंट करेगा, और ऐसा नहीं कि ये एक्सपेरिमेंट नहीं करेगा, ये भी एक्सपेरिमेंट करेगा, तो दोनों अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो ये आपके दिमाग में अब आपको सारा फोटो बन चुका होगा, ठीक है। अब आता है जो हमने शुरू में देखा था chandrayaan 3 आपको तीन जैसे पार्ट से बना हुआ था कि rover, propulsion and the lander medial, module. अब प्रोपल्शन मॉड्यूल में आपको इसका काम क्या है, तो the main function of the propulsion module is to carry the lander module from the launch vehicle injection till आपको 100 kilometre orbit around the moon. देखो आपको ये बोल रहा है कि इतना डेटा इसको याद रखने की जरूरत नहीं है कि कहां से कहां तक आपको प्रो-, अ, प्रोजेक्ट, अ, प्रोपल्शन मॉड्यूल आपको कैरी कर रहा है, ठीक है। तो रॉकेट ने छोड़ा, अब rocket from launch vehicle injection, launch vehicle ने मतलब रॉकेट ने इंजेक्ट कर दिया, अब वहां से लेकर आपको मून के 100 किलोमीटर तक आपको कौन, अ, संभालेगा, वो आपका प्रोपल्शन मॉड्यूल संभालेगा। ये बस आपको जानना है। ये मैंने आपको दिमाग में फिगर क्रिएट कर दिया कि रॉकेट छूटा, फिर यहाँ कहीं पे आपको, अ, इंजेक्ट किया आपको, अ, इस पूरे, अ, सिस्टम को, अब यहां से आपको, अ, मून के 100 किलोमीटर तक आपको प्रोपल्शन मीडियम आपको इसको कैरी करेगा, जो ये बता रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये बस आपको आइडिया रखना चाहिए कि क्या कर रहा है, इस पार्ट का फंक्शन क्या है, ठीक है। तो ये एग्जैक्टली जैसे आप देख सकते हैं कि रॉकेट यहाँ से छूटा, अब अलग-अलग समय में ये रॉकेट को क्या क्या काम होता है वो हमारे अभी टॉपिक का पार्ट नहीं है। आ, आपको अलग-अलग जगह पे अलग-अलग चीज़ अलग होते जा रही है और बस आपको यहाँ पे ये दिखा जा रहा है कि डिफरेंट स्टेज पे आपको डिफरेंट डिफरेंट काम क्या हो रहा है, ठीक है। तो ये आप एक फिगर इस पर देख सकते हैं, लेकिन ये सब डेटा वेटा ये सबको याद करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। अननेसेसरी इसको याद करिएगा तो फिर आपका वो आपको सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट होने वाला है। अब आता है प्रोपल्शन मॉड्यूल का दूसरा पार्ट, ठीक है। एक तो हमने देख लिया कि वो आपको स्पेस रोवर को और आपको लैंडर को आपको 100 किलोमीटर तक ले गया मून के ऑर्बिट तक। अब आता है प्रोपल्शन मॉड्यूल हैज अ, इसको हम लोग कहते हैं shape, spectropolarimetry habitable planet earth. ये समझिए इक्विपमेंट है जो कि अर्थ को ऑब्जर्व करेगा from the space around the moon, ताकि अर्थ को वहां से देख सके और चीजों को एनालाइज कर सके। बेसिकली हम कह सकते हैं this is one of the experiment that need to be conducted by the payload on the propulsion medium. याद रखिएगा ये प्रोपल्शन मीडियम पे the only experiment that will be carried on through the propulsion medium will be shape. Other will, other that will come, uh, in coming slides will be either on the lander or the rover, ठीक है। तो हमारा अगर एक किसी को चुनना है प्रोपल्शन मीडियम पे तो वो शेप होता है। वो क्या कर रहा है, तो वो हमें अर्थ को देख रहा है। अब क्योंकि हम लोग कैसे देख सकते हैं, क्योंकि हमारे पास स्पेक्ट्रो वर्ड है। जैसे स्पेक्ट्रो वर्ड आता है हम समझ जाते हैं कि कहीं ना कहीं स्पेक्ट्रम वर्ड का बात हो रहा है। स्पेक्ट्रम कहाँ से आता है, क्योंकि हमने क्लास में कभी बचपन में पढ़ा था कि एक रेज जाता है वो डिस्पर्शन से एक स्पेक्ट्रम में बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये वर्ड तो हमें पता था ना, तो इससे हम ये समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं लाइट के बारे में बात हो रही है। अगर लाइट के बारे में बात हो रही है तो कहीं ना कहीं हम ये समझ सकते हैं कि हम किसी को ऑब्जर्व करना चाह रहे हैं, किसको ऑब्जर्व करेंगे, अर्थ है जिसको ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। तो वो यहाँ से बातें यहाँ पे हो रही है। Payload to study the spectral and polarimetric measurement of the earth from the lunar orbit. अभी हम लोग लैंड नहीं किए हैं, ठीक है। अब यहां पर वही जब 100 किलोमीटर पहुंच जाते हैं तब हमारा सेपरेशन होगा प्रोपल्शन मीडियम से आपको लैंडर एंड द रोवर का। अब देखते हैं लैंडर और रोवर आगे क्या करता है। अब आगे हम लोग देखो यहां पे मैंने ऑन मून लिखा, अभी तक मैंने ऑन मून नहीं लिखा था। अब हम लोग मून पे पहुंच चुके हैं, यहाँ पे हमारा प्रोपल्शन मीडियम नहीं दिख रहा है। अभी तक हमने 3 डिवीजन किया था, अब हमने 2 डिवीजन कर दिया, इसलिए लैंडर है मून पे और रो, रोवर है मून पे। तो इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा कि इसके बस 2 ही पार्ट है यहाँ पे, इससे ज्यादा नहीं हो रहे हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि लैंडर और रोवर से पहले हम उसको डिटेल में कवर करेंगे, लेकिन उससे पहले एक वर्ड आता है क्योंकि वो इसी से रिलेटेड है कि स्पेसक्राफ्ट एंड रॉकेट, ये दो वर्ड हम लोग हमेशा यूज करते रहते हैं, लेकिन हम लोग को पता नहीं होता इस बात का कि एग्जैक्टली डिफरेंस क्या है दोनों के बीच में, because अगर प्रिसाइज डिफरेंस हमें नहीं पता रहेगा तो हम दोनों को एक दूसरे के बदले यूज करते रहेंगे एंड वो रॉन्ग यूज में जा सकता है। तो और खासकर जैसे कि मैंने आपको क्लास के स्टार्ट में बोला था कि हमें ये पता होना चाहिए कि जब हम किसी को समझा रहे हैं, मान लीजिए, क्योंकि ऑब्वियसली अगले हफ्ते तक 10 दिन तक ये डिबेट हमेशा चलते रहेगा कि इसरो ने क्या भेजा, स्पेस क्राफ्ट क्या होता है, ये तो कोई नहीं पूछने जा रहा। लेकिन आप जब बोलेगा अरे जो रॉकेट भेजा था ना वो स्पेस क्राफ्ट था ना, तो वो वहाँ से वो पूरा एकदम खुल गया तो रॉकेट का एकदम पंखा नीचे गिर गया, मतलब you get the idea, like हम जम्बल्ड वर्ड्स फेंकेंगे लोगों के सामने और ये गलत इंप्रेशन छोड़ता है अगर जिसको पता है तो, ठीक है, क्योंकि वो आपको अगर पता है कि उसे पता है तो वो आपका कभी भी इंसल्ट कर सकता है, वो सही बात नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं स्पेस क्राफ्ट और रॉकेट में क्या फर्क होता है, ठीक है। तो देखो ये तो ऐसे ही मैंने डाल दिया था, ये सब क्या होता है हमको क्या पता, <laughs> ये बहुत एक फेमस मीम है तो उसको डालता है। ये हमारा रॉकेट होता है, ठीक है। ये ये जो होता है इसमें आपको फ्यूल्स होते हैं जो कि इवेंचुअली अर्थ के ग्रेविटी से आपको निकालने के लिए इसको ताकत चाहिए होता है। तो ये बहुत हाई प्रेशर पे आप, हाई प्रेशर, बहुत हाई पावर पे आपको गैस को रिलीज करता है जो कि उसको ऊपर ढकेलता है, एंड वही फोर्स इवेंचुअली इस पूरे सिस्टम को, इसके अंदर आपको प्रोपल्शन मीडियम भी है, इसके अंदर आपको लैंडर भी है, इसके अंदर रोवर भी है, वो इवेंचुअली अर्थ के ग्रेविटी से बाहर जा पाता है, ठीक है। तो ये हमारा रॉकेट हो गया, ये स्पेसक्राफ्ट इसके अंदर है, ये बातें याद रखिएगा, ये स्पेसक्राफ्ट नहीं है, ठीक है। स्पेसक्राफ्ट जो होता है आपने देखा होगा कि लोगों को पहले फोटो दिखा दे रहा हूँ उसके बाद बता रहा हूँ। हाँ, ये ये सब देखो, ये होता है अपना स्पेसक्राफ्ट जो आपने कभी मूवी में या पिक्चर्स में देखा होगा, इस टाइप वाला चीज, ये ये सब होता है स्पेसक्राफ्ट, ठीक। तो स्पेसक्राफ्ट आपको करता क्या है, तो ये समझ जैसा नाम आपको सुन सकते हैं कि ये आपको स्पेस में ही दिखेगा, क्योंकि नाम ही है इसका स्पेसक्राफ्ट। तो जमीन पे जो हमें दिख रहा है वो रॉकेट है, ठीक है, उसके अंदर स्पेसक्राफ्ट है, ये याद रखिएगा। अब आते हैं कि स्पेसक्राफ्ट आपको आ, करता क्या है, जैसे तो देखते हैं फंक्शन। यहाँ हमने बेसिक डिफरेंस स्पेसक्राफ्ट और रॉकेट में देखा हुआ था। स्पेसक्राफ्ट आता पेलोड देमसेल्व्स, मतलब कि रॉकेट में खुद एक पैसेंजर की तरह जा रहे हैं, which are placed into the space by rockets. Rocket ने इवेंचुअली एक पर्टिकुलर हाइट पे पहुंच के उसको छोड़ दिया स्पेस में कि भाई हम तुमको अब अर्थ के ग्रेविटी से दूर ले जा चुके हैं, अब तुम अपना जर्नी खुद संभालो। They can be designed for various mission. ऐसा नहीं कि जो स्पेस क्राफ्ट होते हैं वो पर्टिकुलर बस Chandrayaan के लिए जा रहे हैं या कोई मार्स के लिए जा रहे हैं, वो जितना भी हम लोग फंक्शन करते हैं वो क्या-क्या फंक्शन करते हैं, जैसे कि साइंटिफिक रिसर्च, जैसे टेलीस्कोप प्रोब, जैसे आपने हबल का नाम सुना होगा या जेम्स वेब का नाम सुना होगा, फिर ह्यूमन स्पेस फ्लाइट, आपको जैसे ह्यूमन शटल होता है, स्पेस स्टेशन हो गया, टेलीकम्युनिकेशन के लिए तो सैटेलाइट जो जाता है, ये सब आपको स्पेस क्राफ्ट है। That is basically any equipment which is functionally active for some specific purposes, जो कि आपको स्पेस में है, जिसके लिए उसे छोड़ा गया है, वो उसे हम कहेंगे spacecraft. And everything that was Beside the spacecraft was a part of a rocket system, जो कि हम यहाँ पे देखते हैं। रॉकेट्स आर इंजन्स और व्हीकल्स आपको that generate thrust through the expulsion of high speed exhaust gases. तो जो रॉकेट्स हम जानते हैं वो क्या होता है, जैसे हमने पिक्चर्स में देखा था कि वो आपको फ्यूल्स को बहुत तेज़ी से जलाता है। वो फ्यूल्स क्या क्या होते हैं वो भी हमारे पार्ट का पार्ट होगा, लेकिन यहाँ पे नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो अलग अलग स्टेज पे अलग अलग फ्यूल होता है, उसे हम देखेंगे बाद में। तो वो फ्यूल जला के इवेंचुअली बस रॉकेट का बस यही काम है to defy the gravity of the earth and eventually let the other system work out their own way. तो आप इसमें और इसमें आई होप फर्क समझ पाए होंगे कि एग्जैक्टली होता क्या है, ठीक है। और इसका मैंने एग्जांपल इसलिए तीनों चीज में दे दिया कि आपको ये कंफ्यूजन ना हो कि सिर्फ जो स्पेस मिशन है एज इफ लाइक मार्स पे गए हैं या अपोलो 11 मून पे गया था, जैसे अभी chandrayaan गया है, तो सिर्फ ऐसे ही मिशन आपको स्पेसक्राफ्ट में नहीं आते हैं। आपको other every other satellites like आपको टेलीकम्युनिकेशन हो गया, साइंटिफिक, जैसे मैंने आपको टेलीस्कोप वाला बताया हबल, और आपको दूसरा जेम्स वेब, तो ये वाले आपको स्पेसक्राफ्ट में आता है, ठीक है। तो आई होप आप अच्छे से समझ पाएंगे कि रॉकेट और स्पेसक्राफ्ट में क्या फ़र्क है। अब आता है हमको जो एक बेसिक क्वेश्चन, क्योंकि इस क्वेश्चन के बिना आ, हम ये वेरीफाई नहीं कर सकते कि क्या हमें एक्चुअली में समझ में आया कि नहीं आया। तो यहाँ पे देखो मैंने आपको एग्जांपल तो नहीं दिया कि हबल स्पेस, फिर मार्स रोवर जैसे Curiosity and Perseverance, International Space Station, ये सारे स्पेस क्राफ्ट हो गए। रॉकेट क्या हो गया, फैल्कन बाई ये एलन मस्क का है, सैटर्न वी फाइव कहते हैं बाई नासा, एरियन ये फ्रांस का है, तो ए, ए, इंडिया का भी है क्या कोई, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे क्वेश्चन रखा हुआ है। आप बताओ कमेंट में डाल के कि इंडिया का स्पेस क्राफ्ट क्या होगा, इंडिया का रॉकेट क्या होगा। अगर ये आंसर आप दे देते हो तो you can actually assume that you know the basics and you can actually properly explain to anyone what is the basic difference between rocket and spacecraft. ये क्या होगा बताओ, यहाँ पे मैं रॉकेट लिखूं कि स्पेसक्राफ्ट लिखूं कि कोई दूसरा चीज लिखूं। आप ये बोल सकते हो कि since it doesn't uh, definitely seems like a rocket which has a definite particular shape, it I can assume कि ये आपको स्पेसक्राफ्ट है, ठीक है। तो ये बात हो गई स्पेसक्राफ्ट एंड रॉकेट की। अब आता है spacecraft can have diverse shapes and design depending upon their intended purposes. जैसे कि हमने आपको फोटो में देखा था, एक जो बेसिकली आईएसएस था, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, उसका शेप राउंड राउंड है, बहुत बड़ा है। दूसरा वाला का देखा कि uh, थोड़ा दूसरे शेप का था। वैसे आपको अलग अलग जो मिशन होते हैं, जो आपको वॉयजर्स, आपको जो अभी अपना chandrayaan गया है, सबके शेप अलग अलग है। तो अलग अलग रिक्वायरमेंट के हिसाब से इनकी अलग अलग इंटेंडेड डिज़ाइनिंग होती है, जो कि आपको अलग काम का, किसी में आपको कम्युनिकेशन सैटेलाइट के लिए आपको दूसरे इक्विपमेंट चाहिए, कभी आपको वेद इमेजरी के लिए कैमरा चाहिए, तो सारे जो प्रोसेस होते हैं उनके अलग अलग रिक्वायरमेंट होते हैं, इसलिए इनके डिज़ाइन भी अलग होते हैं। रॉकेट्स में क्या होता है, तो rockets consist of various component including engine, obviously यही तो ताकत देगा इनको ऊपर जाने के लिए, एंड स्ट्रक्चरल एलिमेंट आपको कैसे बने हुए हैं, एंड ऑब्वियसली इसके अंदर जो कंपोनेंट है जिसमें कि स्पेसक्राफ्ट भी आ जाएगा, they are primarily focused on the propulsion. मतलब मेन काम है, जैसा कि हमने बात ही किया था कि इनका मेन काम है कि हमको तुमको अर्थ के ग्रेविटी से दूर फेंक देना है और उसके बाद मेरा काम खत्म, ठीक है। Typically cylindrical and conical in shape, do not typically remain in the orbit और travel to the celestial other other celestial bodies. मतलब कि जनरली आपको ऐसे नहीं कि ये मून के ऑर्बिट में ये भी जाके घूम रहे हैं, ऐसे नहीं, जनरली ये होता है कि आपको एक पर्टिकुलर हाइट तक जाते हैं एंड then eventually इनको ओशंस में गिरा दिया जाता है। Although there is a very high research going on how to formulate और form rocket that can be reusable. जैसे एलन मस्क ने अपना बनाया हुआ स्पेसएक्स, वो कंप्लीटली अभी रीयूजेबल नहीं है, बट स्टिल आप फोर्टी परसेंटेज कुछ भी रख लीजिए, अभी आप फिफ्टी फोर्टी वो टेक्निकल बातें हो जाएंगी, उतने परसेंटेज पे वो रीयूजेबल है। That is वो लोग एक पर्टिकुलर हाई तक ले जाते हैं, उसको अपना स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया एंड उसके बाद उसको फिर से वापस ले आते हैं ताकि उसी को फिर से हम अगले ट्रिप में यूज़ करेंगे। तो जितना मटेरियल था, इंजीनियरिंग था रॉकेट्स में, ये सारे जो थे उसके पैसे हमने सेव कर लिए, अदरवाइज वो ओशन में गिरता, वो कंप्लीटली खत्म हो जाता, मतलब वो एक डिस्ट्रक्टिव इन्वेस्टमेंट था, ठीक है। तो वो ये बातें यहाँ पे हो रही है, ठीक है। अब आता है आपको बेसिक डिफरेंस स्पेसक्राफ्ट और रॉकेट का क्या होता है। तो इसमें होता है कि design to operate in the space, whether in orbit around the earth, travelling to other planet और exploring the distant celestial bodies. मतलब जैसे मान लो सेलेस्ट, ये आपको मार्स वाला जो हमने एम ओ एम भेजा था, वो आपको सेलेस्टियल बॉडीज हो गया। Travelling on the other planets, जैसे अपना Chandrayaan प्लैनेट तो नहीं है अपना, चलो मून आपको जैसे Chandrayaan हो गया। फिर whether orbiting around the earth और डिफरेंट प्लैनेट, जैसे अपना Chandrayaan 2 मून को ऑर्बिट कर रहा था, और बहुत सारे जो सर्विसेज सैटेलाइट्स होते हैं जैसे कम्युनिकेशन सैटेलाइट, वेदर सैटेलाइट, ये सब अर्थ को रोटेट कर रहे होते हैं। तो ये सारे स्पेसक्राफ्ट है, ठीक है। तो ये हमें आइडिया लग गया कि ये एग्जैक्टली यहाँ पे क्या हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको हमने जो भी पढ़ा है अभी तक उसका प्रॉपर रिवीजन है, तो आप एक बार देख सकते हो। मैं फिर से नहीं दिखाते रहूँगा कि ये रॉकेट कौन है, आ, किस किस डेट पे क्या हो रहा है, कौन से लैंडर मॉड्यूल है, कौन से प्रोपल्शन मॉड्यूल है, आ, यहाँ पे कैसे मनूवरिंग हो रही है, इसकी पिक्चर है, आप इस पर ज़रूर एक बार देख सकते हैं। ऐसे भी ये न्यूज़पेपर में हमेशा आते रहता है। जनरली आप अगर अच्छे पेपर फॉलो करिए जैसे न्यूज़पेपर इंडियन एक्सप्रेस या हिंदू, वहाँ पर आपको ज़रूर मिल जाएंगे कि आ, ये डायग्राम वहां पे आपको अच्छे से दिख जाएंगे। अब आता है Chandrayaan 3 ऑन द मून है, लैंडर में है हम लोग, ठीक है। हमने देखा था कि ऑन द मून दो टाइप के थे, लैंडर एंड द रोवर। अब हम लोग लैंडर को एक्सप्लोर करते हैं कि लैंडर के अंदर है क्या। लैंडर ने, लैंडर का काम क्या आप बताओ।
एक वर्ड हमने सुना था soft landing, that is one of the purpose of the landing is the to ensure that it lands up on the moon surface in a very stable form, because अगर वो लैंड नहीं करेगा तो वो क्रैश करेगा, because मून के ग्रेविटी जो कि इटसेल्फ बहुत कम होती है इसके कंपेयर में, स्टिल इट्स सफिशिएंट इनफ कि आपको उसको बहुत हाई स्पीड दे देती है। एंड आप सब सोच के देखिए, अगर उतने हाई स्पीड पे आपको वो किलोमीटर पर सेकंड पे होता है, पर सेकंड बोल रहा हूँ एंड किलोमीटर बोल रहा हूँ, मीटर नहीं बोल रहा हूँ, किलोमीटर पर सेकंड वाली चीज़ अगर नीचे गिरेगी तो वो कितने तेज़ी से गिरेगी एंड एक शायद कील भी ना बच पाए वहाँ पे, ठीक है, अगर होता भी उसमें तो। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इस स्पीड को कम करके वहाँ पे लैंड करना आपको मून के सरफेस पे एक बहुत बड़ा प्राइमरी फंक्शन होता है आपको लैंडर का, कि beside carrying the other equipments like the experimental equipments and the rover itself, the lander has the primary purpose to regulate and maneuver its uh, downfall uh, in a very precise and uh, stipulated way, ताकि वो वहाँ पे प्रॉपरली लैंड अप कर पाए एंड आगे के प्रोसेस को मौका दे कि वो अपना काम कर पाए, ठीक है। तो आगे के प्रोसेस में वहाँ पे क्या क्या है, तो लैंडर पे हमारे चार बेसिक इक्विपमेंट मशीन्स बोल लीजिए जो रखे गए हैं for carrying out different experiments. वो कौन कौन से मशीन्स हैं, तो वो पहला हमारा मशीन है। इन सब के नाम आपको पता होना चाहिए एटलीस्ट अगले एक डेढ़ सौ दो साल तक, क्योंकि ये एक हिस्टोरिक मोमेंट है इंडिया के हिस्ट्री में और ये फिर से ये नहीं आने वाले हैं, तो ये इस इस सेंस में हमें पता होना चाहिए, ठीक है। आप इस पे मैंने आपको एक एमसीक्यू किया है, वो एमसीक्यू ज़रूर जाके देखें, उस पर मैंने लगभग पचास साठ या सत्तर क्वेश्चन बनाए थे, वो आ, उसमें आप मैंने क्वेश्चन से आपको चीज़ों को याद दिलवाया है, तो वो आप जाके करिएगा तो वो आपको फ़ायदा देने वाला है, ठीक है। आप देखिए, पहला चीज़ हम ये इस बात को समझिए कि कोई चीज़ अगर मून पे लैंड कर चुका है तो कहीं ना कहीं इसका पर्पस हम मान सक मान सकते हैं, वी आर नॉट श्योर कि ये होगा ही होगा, कि उसका सॉइल को एक्सपेरिमेंट में आपको कोशिश करेगा कि जानना। अगर हम सॉइल को जानना करेंगे तो सॉइल में क्या जानेंगे कि उसका रंग कैसा है, हो सके वो भी जाने, लेकिन ऑब्वियसली बेसिक फंक्शन ये हो सकता है कि उसके मिनरल्स को जाने, उसके कॉम्पोजिशन को जाने, आ, फिर आपको आ, उसके रॉक के स्ट्रक्चर को जाने। फिर अगर हम लैंड कर ही गए हैं तो शायद हम ये भी जानना चाहेंगे कि वहाँ पे आपको आ, मून का जियोलॉजी कैसा है, और जियोलॉजी से हम ये भी जानना चाहेंगे कि उसका इंटरनल स्ट्रक इंटरनल स्ट्रक्चर कैसा है। फिर you get the idea, like अगर हम वहाँ पे लैंड कर गए तो ये सब चीज़ हम एक्सप्लोर करना चाहेंगे कि वहाँ पे धीरे धीरे वहाँ पे कैसे चीज़ें इवॉल्व की हैं, ये सब बातें। And this process specially becomes very very important when you think in term कि हम साउथ पोल पे लैंड किए हैं।
हमें क्या ज़रूरत पड़ी हुई थी कि हम साउथ पोल पे जाए? भाई हम इक्वेटर पे चले जाते हैं, मतलब मून के इक्वेटर पे, जहाँ पे आपको लैंड करना रिलेटिवली काफ़ी ईजी है एंड वहीं से आपको सारा इन्फॉर्मेशन निकाल के ले आते हैं। नहीं, there is a very precise and strong reason to land on the southern part of the moon, and that's because the southern part of the moon is relatively still very isolated. वो आप इस बात को थोड़ा एक इस समझ से लीजिएगा कि वहाँ पे आज भी जो चीज़ें हैं वो बहुत पुराने समय को रिफ्लेक्ट करती है। वो क्यों करती है मैं उसमें नहीं जा रहा हूँ अभी, because that will become a different topic. ठीक है, बस आप ये एज अ फैक्ट ले लीजिए। अब अगर ये बात मैं बोलता हूं तो then it leads us to a situation where we can assume a fact that आपको वहां पे आज भी शायद हमें ऐसी स्थितियां मिल जाए, ऐसे सिचुएशंस रॉक्स मिल जाए, अदर सॉइल्स मिल जाए, रेगोलिथ मिल जाए, जो कि शायद अर्ली जो जेनेसिस था आपको मून का उसके बारे में इंडिकेट करें। So we are, this is a very big thing अगर हमें वहां से चीजें मिल जाए। अब ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इस बात को समझिए कि moon has largely no atmosphere. ठीक है, अब लार्जली मैं जोड़ देता हूं क्योंकि यहाँ पे एकदम आप किटी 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 करने लगेगा तो शायद आपको वहां पे कुछ कुछ एटम मिल जाए, इस टाइप से हो जाए, तो वो आप स्प्लिटिंग ऑफ द हेयर हो जाता है, इसलिए मैं लार्जली वर्ड ऐड कर देता हूं। तो मान के चलिए वहां नहीं है एकदम। ठीक है, अब why, why is this fact so important for us? This fact is so important. Why? Because when I say that there is no atmosphere on the, uh, moon, then it leads to a situation where we can think that there is no denudating agent or eroding agent. When I say that there is no eroding agent, इससे हम क्या समझते हैं कि आपको जैसी चीजें वहां पे शायद 2 मिलियन 50 मिलियन साल पहले थी, आज भी कुछ हद तक वैसी ही हैं, because this is the eroding agent which actually transform the situations and the materials on the planet Earth. अगर हवा नहीं रहे या पानी नहीं रहे तो उसे गलाएगा कौन, सड़ाएगा कौन, हटाएगा कौन? तो चीज़ें वहाँ पे वैसी की वैसी ही हैं। नाउ इसीलिए हम ये लिंक कर सकते हैं कि वहाँ के पत्थर के बारे में जो हमें इंफॉर्मेशन मिलता है, वहाँ के सॉइल के बारे में जो हमें इंफॉर्मेशन मिलता है, एंड अकॉर्डिंगली जो भी geological structure and everything that goes around it, आपको जो भी हमें उसके बारे में पता चलता है वो हमें आपको बहुत एक ऐसा एंशिएंट रिमोट आपको ज्ञान दे सकता है जो जनरली शायद अर्थ पे खोजना काफ़ी डिफिकल्ट हो। ठीक है, तो ये हम समझ गए और ये एक जनरल आइडिया रहेगा चीज़ों को कैसे याद करने का कि हम ऊपर यहाँ पे क्या-क्या करने जा रहे हैं। आप देखो सबके फुल फॉर्म देखते हैं। चंद्र सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट, इसका शॉर्ट फॉर्म है चैस्ट। अब देखो जैसे पहला तो ये हो गया सी एच ए, तो ये अगर आपसे पूछा जाए कि ये प्रोपल्शन मीडियम का पार्ट है कि लैंडर मीडियम का पार्ट है, तो आप इतना तो हिंट लगा ही सकते हो कि सी एच ए लिखा हुआ है, मतलब कि मून लिखा हुआ है, मतलब कि कहीं ना कहीं हम गेस कर सकते हैं कि शायद ये वहां पे लैंड कर रहा होगा। अदरवाइज अगर ये ऑर्बिटर होता तो इसका शायद कुछ दूसरा नाम होता, ठीक है। तो ये गेस वाली बात है, ठीक है। तो इस हिसाब से हम गेस कर सकते हैं ये लैंडर पे है and obviously it's on the lander, ठीक है। अब इसका नाम देखिए थर्मोफिजिकल, मतलब कि कोई एक ऐसा फिजिकल जिसके हम लोग कुछ थर्मोकेमिस्ट्री, थर्मोडायनेमिक्स आपको जज कर रहे हैं। इससे क्या फायदा होगा, तो इवेंचुअली उसके बारे में पता चलेगा कि वो एलिमेंट, आ, किस तरीका का है, क्या है, ये इसके आइडिया यहाँ पे लगेंगे। दूसरा है instrument for lunar seismic activities, again lunar word आ गया, यहाँ चंद्र था, यहाँ लूनर, तो इससे भी हम लोग गेस कर सकते हैं कि again this is also a part that has landed on the moon surface. तो इतना तो क्लियर हो गया, इसीलिए उसका पार्ट नहीं होगा। ऑल्दो अगर सही बोलिए तो उसको याद करना इतना डिफिकल्ट भी नहीं है, because there is only one thing that is shape जो मैंने आपको करवाया था, जो कि आपको, आ, लैंड पे नहीं है, ठीक है। कंफ्यूजन कहाँ पे होगा, कौन से लैंडर में है और कौन से रोवर में है, ठीक है। तो हम देखेंगे रोवर वाले को, क्योंकि वो बस दो है, तो उसको अगर याद कर लेते हैं तो फिर बस दो को हमने याद कर लिया, एक, अ, जो स्पेस में है वो तो पता ही है। अभी तक हमने क्या देखा था आपको, अ, chandrayaan के आपको कितने अलग-अलग पार्ट थे, अ, propulsion module, lander module, rover, अ, लैंडर मॉड्यूल क्या कर रहा है, इसके बारे में हमने देखा था। और अभी हमने क्या किया कि लैंडर मॉड्यूल को ऑन the moon हमने आपको लॉन्च कर दिया। अब हम इसके बारे में बात करते हैं। इनफैक्ट हमने दो शायद कवर भी कर लेते हैं, चलो अगर रिपीट भी हो जाता है तो फिर से कर लेते हैं। आ, हमने ये देखा था कि दो च-, आपको मैंने आपको एक ब्रीफ आपको इंट्रोडक्शन दिया था कि हम क्यों उतार रहे हैं चीज़ों को वहाँ पे मून पे, कि हमें करना क्या है। तो हमने आपको ये बातें बताई थी कि इस बात को समझिए कि हमने साउथ पोल को क्यों चुना है, साउथ पोल स्पेशल लोकेशन क्यों है, क्योंकि जो आपको जो मून का इक्वेटर वाला पार्ट है, जहां हम इक्वेटर एज if नहीं कि सिर्फ इक्वेटर वाला पार्ट, लाइक मिड पार्ट जहां पे रिलेटिवली लैंड करना आपको थोड़ा ईजी है, वहां पे चीज़ें आपको सनलाइट अच्छे से आ रहा है, आपको ठीक है वहां पे मून पे एटमॉस्फेयर नहीं है, लेकिन फिर भी वहां पे थोड़ा टिकरिंग हो रहा है। टिकरिंग किससे? वहां के स्ट्रक्चर एंड सब्सटेंस से। लेकिन आप अगर साउथ पोल पे जाते हैं तो वहां पे रिलेटिवली आपको चीज़ें आज भी वैसी ही हैं जैसे मिलियंस एंड मिलियंस साल से हैं, मतलब कि वो बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड इन्वायरमेंट में, खासकर वहाँ के जो क्रेटर्स में है जो कि अंदर एकदम छुपी हुई हैं, आपको वहाँ पे सनलाइट भी मुश्किल से ना पहुँच पाए। तो इससे फ़ायदा क्या होगा? अब देखो इस बात को समझो कि इवेंचुअली हमारे मून पे जाने का पर्पस ही इस चीज़ को है कि बिसाइड अदर थिंग कि उसको कमर्शियली हम ऐसा मिनरल वहाँ पे आइडेंटिफाई कर ले जो हमारे लिए काम का हो, लेकिन हमें ये भी हमेशा जानना होता है कि सोलर सिस्टम में मून कैसे बना, आ, क्या मून हमें कन्वे कर सकता है कोई मैसेजेस कि सोलर सिस्टम कब बना, कैसे बना, and various scientific ideas that could develop, uh, proper इवोल्यूशन, इवोल्यूशन नहीं, आपको जो बिग बैंग थ्योरी है, ये सब कैसे, ये सब आइडिया इवॉल्व कर रही है, ये सब में जितना भी इंफॉर्मेशन हमें कलेक्ट करने को मिले उसमें हमें वहाँ पे हेल्प मिल सकता है, ठीक है। तो इसीलिए हम वहाँ पे जाते हैं। अब अगर हम वहाँ के लैंड पे, क्योंकि लैंडर हम बोल रहे हैं, लैंड पे अगर हम लोग, अ, जाते हैं तो कहीं ना कहीं हम इस बात को अज्यूम करते हैं कि हम वहाँ के स्टोन को टच करना चाह रहे हैं। टच करने का मतलब होता है कि उसको एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं, that is composition and the various, um, uh, mineral, um, elemental composition उसमें कितने हैं, परसेंटेज कितने हैं, कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं, ये सारी चीज़ हम जानना चाहते हैं। फिर हम शायद ये जानना चाहते हैं कि वहाँ का जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर कैसा है, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर कैसा है। अब ये इसके लिए आपको, अगर आप ज्योग्राफी के थोड़े स्टूडेंट हो तो आपको पता होगा कि सिस्मिक वेव्स, आपको जो कि आपको जिसे हम लोग अर्थक्वेक जिसको होता है उसको सेस्मिक कहते हैं, उसके थ्रू हम अर्थ के स्ट्रक्चर को जान सकते हैं। तो क्या सेम फिलोसफी मून पे नहीं लग सकता है? एकदम लग सकता है। तो उसके इंटरनल स्ट्रक्चर को हम जानेंगे कि आ, वहाँ पे पानी था नहीं था, कैसा स्ट्रक्चर है, मैग्मा है नहीं है, ये ऐसी बहुत सारी बातें, ठीक है। फिर वहाँ के सॉइल को हम लोग रिसर्च करेंगे, सॉइल की इवेंचुअली अगर हमें फ्यूचर में कभी मान लीजिए वहाँ पे प्लांटेशन करना है तो इज इट पॉसिबल और नॉट, अगर नहीं तो क्यों, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन जो इवेंचुअली काम आएंगे, ठीक है। तो ये कैसे पॉसिबल होगा जब हम वहां पे हम लोग लैंड कर जाएंगे। अब देखो लैंड तो हम लोग कर चुके हैं because this is a lander. अब इसमें कौन-कौन से एक्सपेरिमेंट कैरी हो रहे हैं ये आपको याद होना चाहिए, because this is one time event in the history of India. We are the only country to land on the south pole of the moon ever in the world. It's not the first in India, it's the first in the world. Moon पे बहुत लोगों ने लैंड किया है, but nobody has ever before landed on the southern part of the moon. तो ये बात आपको पता होना चाहिए, इस बात को बहुत क्वेश्चंस में यूज किया जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आता है वर्ड एक चंद्र। ये पहले तो एक बार देख लेते हैं कौन कौन सा इक्विपमेंट है। तो चास्ट, इल्सा, रामभा और इसको ये नासा ने दिया, ये हम देखेंगे क्या है, ठीक है। तो अब चास्ट में देखो एक वर्ड है चंद्र, इसमें क्या है, इल्सा में एक वर्ड है लूनर, इसमें क्या है, रामभा में आप देखो मून। तो कहीं ना कहीं हम ये गेस कर सकते हैं, obviously this is not a exact way to say just because there is a moon और चंद्र word on it in it, तो हम लोग ये बोलते कि हाँ वहां पे लैंड ही किया है, but this is a kind of mnemonics for us to help कि फॉर अस टू रिमेंबर कि हम मून वहां लिखा हुआ था एंड वी कैन गेस कि ये मून पे लैंड किया, this is not in the space. ये बातें आपको पती हो, पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो हमें पता चल गया कि ये है। अब जैसे मैंने आपको पिछले क्लास में करवाया था कि शेप जो था वो कहाँ था आपको, शेप था आपको, अ, लूनर के आपको, उम, प्रोपल्शन मीडियम में, वो मतलब समझिए कि लैंड नहीं किया, तो वो हमने देख चुके हैं कि वो अर्थ को ऑब्जर्व कर रहा है आपको थ्रू द लाइट, वो यहाँ पे हमारा कवर हो चुका है, ठीक है। अब आता है अब चैस्ट का। अब देखो इस वर्ड में देखो कि सरफेस थर्मोफिजिकल, कहीं ना कहीं हम थर्मो मतलब कि थर्मोडायनेमिक्स मतलब कि हीट से रिलेटेड, एंड फिजिकल मतलब कि कुछ ना कुछ वहां पे, आ, सॉलिड चीजों को हीट से रिलेट करके हम उसके बारे में जानना चाह रहे हैं, ठीक है। तो इससे हम ये एक्सपेरिमेंट से, इस वर्ड से ही हम समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं ये बातें ये चीज़ को रिफ्लेक्ट कर रही हैं कि वहाँ के चीज़ों को हम कैसे रिसर्च करना चाह रहे हैं। कुछ वहाँ पे गर्म करके आप कैसे गर्म कर रहे हैं वो अलग बात है, जब हम इसको पढ़ने आएंगे तो वहाँ पे हम लोग देखेंगे, ठीक है। अब दूसरा आता है कि instrument of lunar seismic activity. अब ये जैसा कि आपको मैंने बताया कि ये क्या करेगा कि वहां पे अब how will it be done is not, is not our concern, हमें बस थोड़ा समझ रखना है कि ये करता क्या है। इवेंचुअली ये ऐसा इंश्योर करेगा कि आपको वहां पे वाइब्रेशन कैसे ट्रैवल करती है, मतलब अर्थ वाले सरफेस में सिस्मिक वेव्स कैसे जनरेट होता है, क्या होता है उसका रूप एंड प्रारूप, इसको आपको रिसर्च करेगा। तो ये सेस्मिक हो गया। अब रेडियो, ये बहुत लंबा वर्ड है, radio anatomy of moon bound hyper sensitive ionosphere atmosphere Rambha, ठीक है। अब देखो रेडियो एनाटॉमी मतलब कि रेडियो वेव्स के थ्रू हम लोग आपको एनालाइज कर रहे हैं of moon bound hyper sensitive ionosphere and atmosphere. Moon, अगर आप जनरल वर्ड सुनते हैं कि मून का कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, and that is fairly true, but एकदम जब साइंटिफिक लेवल पे चल जाते हैं तो बहुत कम, बहुत कम, जैसे अपना एग्जॉस्फेयर में जैसे आपने सुना होगा कि बस कुछ कुछ एटम्स होते हैं, तो आपको वो शायद आपको यहाँ पे इन चीज़ को रिसर्च किया जाए, वो यहाँ पे बातें हो रही हैं, ठीक है। फिर आता है लेजर रेट्रो रिफ्लेक्टर। अब जैसे हम लोग रिफ्लेक्टर वर्ड समझते हैं, कहीं ना कहीं हमको आइडिया लग जाता है कि इसमें लाइट का यूज होगा, because reflection is related to the light. अब अगर हम जैसे लाइट का यूज कर रहे हैं तो, और लाइट को हम लोग कहीं ना कहीं इस तरीके से यूज नहीं कर रहे कि इससे हीट जनरेट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ रिफ्लेक्टर दिया हुआ है, ठीक है। तो हम इतना समझ सकते हैं कि इससे कहीं ना कहीं लाइट से हम लोग दूर फेंकें, या तो किसी चीज़ को देखना चाह रहे हैं, या तो लाइट को हम लोग एज ए मीडियम यूज कर रहे हैं ताकि डिस्टेंस नापे। और सच मानिए तो इसका काम डिस्टेंस नापना है, और ये आपको हम लोग जब फंक्शन में समझाएंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो हमारे लैंडर में आपको कितने इक्विपमेंट हो गए, चार इक्विपमेंट हो गए। एक कहाँ है हमारा, एक आपको प्रोपल्शन मीडियम में जिसका नाम शेप है, मतलब दो हमारे पास और बचते हैं क्योंकि सात टोटल है। वो रोवर पे है। अब रोवर पे क्या है हम देखते हैं कि आगे वो रोवर वाले का नाम क्या है, ठीक है।
अच्छा पहले मैंने फंक्शन ही दे दिया, मुझे लगा पहले रोवर को कर दूंगा उसके बाद फंक्शन को कैरी करूंगा। तो अपना रामा देखो पहले क्या करता है, measures how the local gas. मैंने बस एक लाइन इसीलिए दिया है बिकॉज इस चीज़ को ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, ज़्यादा डिटेल में जाएगा तो waste of resources and time होगा, तो इस बात को याद रखिए, ठीक है। तो measures how the local gas and plasma environment exchanges over time. अब लोकल गैस और प्लाज्मा क्या है, प्लाज्मा आपको समझिए बहुत हाई टेम्परेचर पे जो इलेक्ट्रॉन या आयंस रहते हैं उसे हम लोग प्लाज्मा कहते हैं। In in you need not need to know very deeply about it, ठीक है। बस आपको याद रखना कि आपको वहाँ के गैस या प्लाज्मा को रिसर्च uh, कर रहा है और ये ओवर द टाइम कैसे चेंज करता है इसको भी देख रहा है। दूसरा आता है आपको चैस्ट वाला, ये क्या कर रहा है, स्टडीज सरफेस थर्मल प्रॉपर्टीज। जैसा कि आपको हमने बोला था कि ये थर्मल वर्ड है तो ये थर्मोडायनेमिक्स मतलब टेम्परेचर को लेके कुछ ना कुछ यहाँ पे स्टडी करेगा, ठीक है। फिर आता है तीसरा instrument for lunar seismic activity. जैसा कि हमने देखा इसमें सेस्मिक है तो ये कहीं ना कहीं सेस्मिक एक्टिविटी से मून के जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर को कोशिश करेगा। तो measure seismic activity at the landing site in order to delineate, मतलब समझने के लिए the sub surface of the crust and the mantle. Sub surface होता है कि आपके सरफेस के नीचे वाला सरफेस, उसको उसके अंदर वहाँ पे क्रस्ट कहाँ तक है, मैंटल कहाँ तक है भी नहीं है, ये बातें ये आपको रिसर्च करेगा। अब लेजर रेफ्लो रेट्रो रिफ्लेक्टर आर्मी, आर्मी बोल रहा हूँ, एरे, ये देखिए, ये बस याद रखिएगा ये नासा का, ये आपको इसरो का नहीं है, ये यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। वहाँ पे आपको सब कुछ दे देगा, वहाँ पे लास्ट में कहीं छोटा सा दिया रहेगा कि this equipment by ISRO will help this, जबकि ये नासा का, ठीक है। तो यहाँ पे गलती नहीं होनी चाहिए। बस इसको ये जान लो कि ये रेंजिंग करता है। रेंजिंग क्या है, आपको डिस्टेंस नापने का प्रोसेस। डिस्टेंस कैसे नाप रहे हैं, आपको लाइट भेज रहे हैं और लाइट भेज के जो फिर रिफ्लेक्ट हो रहा है, कितने देर में हो रहा है, इससे हम लोग वहाँ का डिस्टेंस नाप लेंगे। तो अर्थ मून का एकदम प्रिसाइज डिस्टेंस नापना चाहता है क्योंकि वो एक डायनेमिक सिस्टम है, तो हर समय कितना आपको डिस्टेंस वेरी हो रहा है नहीं हो रहा है, ये इन्फॉर्मेशन जितना ज़्यादा मिलेगा उतना ज़्यादा आपको जो रिसर्च में होता है वो डेटा वैल्यू आपको इवेंचुअली थ्योरी को स्ट्रॉन्ग करते हैं, तो ये सब उसमें आपको काम आने वाला है, ठीक है। तो ये हमारा रोवर लैंडर हो गया। लैंडर पे क्या क्या काम हो रहा है, अब आते हैं रोवर पे। chandrayaan 3 अभी भी हम लोग मून पे हैं और मून पे रोवर है। ये कहाँ से निकला, ये आपको लैंडर है, लैंडर के चार पार पैर हैं, इसमें से आपको रोवर डुगरते डुगरते निकलता है, यह अगल बगल में घूमने लगता है। ये रोवर हमारा, ठीक है। ये क्या कर रहा है, इसके पास दो मशीन्स है, ये क्या क्या नाम है, एपीएक्सएस और लिब्स। तो अभी तक देखिए आपने कहीं भी एक्सेप्ट दैट वो शेप जो कि प्रोपल्शन मीडियम में था, हमने एस वर्ड को नहीं देखा है, ठीक है।
मतलब कि कहीं ना कहीं ये आपको वर्ड है स्पेक्ट्रोमीटर, स्पेक्ट्रम, मतलब कि आपको जैसे हमने शुरू में समझाया था कि आप बचपन में तो इतना पढ़े ही है ना कि एक लाइट है, लाइट डिस्पर्स करता है into different spectrum, that is इतना तो हम समझ गए कि आ, हम लोग लाइट का यूज़ कर रहे हैं। अब लाइट का हमने एक और यूज़ रिफ्लेक्टोमीटर में दिखा है, तो वहाँ पे तो वर्ड रिफ्लेक्ट वर्ड लिखा ही हुआ है, तो हम ये कह सकते हैं कि डिस्टेंस नापने वाला बात है। अब यहाँ पे जब स्पेक्ट्रोमीटर की बात हो रही है तो ऐसे तो ये मशीन्स होता है, अगर आपको आइडिया नहीं है तो ये कहीं ना कहीं आपको एलिमेंट्स को रिकग्नाइज करने में कि ये पोटेशियम है, कैल्शियम है, ये क्या है, इसके बारे में पता लगाने में हेल्प करता है। अगर नहीं आपको पता तो बस स्पेक्ट्रम वर्ड से इतना पता लगा सकते हैं कि लाइट से हम कुछ चीज़ के बारे में जानना ही चाहते हैं, अगर इसका हीट यूज़ नहीं कर रहे हैं तो हम उसको देख के पहचानना चाह रहे हैं कि वो क्या है। एंड जब हम बोलते हैं कि देख के पहचानना चाह रहे हैं तो हम उसके चीज़ों को पहचानना चाह रहे हैं। तो लेज़र इंड्यूस्ड ब्रेकडाउन, अब ये यहाँ पे भी देखो एस है, तो आगे हम देखेंगे स्पेक्ट्रोस्कोप, स्पेक्ट्रोमीटर, ये अवार्ड, ये बातें आपको आइडिया दे दे कि ये क्या करने वाला। तो इनफैक्ट यही करने वाला कि आपको चीज़ों को अलग-अलग तरीके से, एक में अल्फ़ा मैंने दिया, एक में अल्फ़ा पार्टिकल के थ्रू, एक में लेज़र के थ्रू आपको इवेंचुअली चीज़ों को रिकग्नाइज करेगा कि उसका केमिकल कॉम्पोजिशन है, ये सब क्या है, आपको ये प्रोसेस का ये हो गया। अब Chandrayaan on moon, spacecraft, rocket, ये हम कर चुके हैं। आ, फिर ये इवेंचुअली, अच्छा ये मेरा वो लास्ट सेक्शन है कि हमने जो भी पढ़ा अभी तक वो उसको रिवीजन कर ले। तो स्पेसक्राफ्ट आपको में लैंडर, रोवर, प्रोपल्शन मॉड्यूल, फिर रॉकेट में क्या आ गया तो एल वी एम थ्री, ठीक है। तो इसमें लैंडर हमने किया, अभी इसमें क्या क्या था, लैंडर में कितना था, चार था, आ, फिर प्लस एक प्रोपल्शन मीडियम में, प्लस दो आपको रोवर में, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। Propulsion module has one payload shape जो कि हमने देखा था, जो कि हमने यहाँ पे वन लिखा हुआ है, और एल वी एम थ्री ये याद रखिएगा, ये पक्का क्वेश्चन आने वाला है, तो ये गलत नहीं होना चाहिए। वहाँ पर पी एस एल वी दे देगा, पी एस एल वी मार के आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए, ये मैंने जानबूझ से लिखा है कि ये एक बड़ा फेमस गाना था, and I hope this I mean this picture actually make sense कि क्या है ये, क्यों है ये, क्या खबर क्या पता, मगर जो भी है बड़ा अच्छा लगता है। Like actually this happens with me whenever I see Nat Geo, like जानवर वाले कोई भी डॉक्यूमेंट्रीज या वो स्पेस वाले कोई डॉक्यूमेंट्री, सेवेंटी से एटी परसेंट तो समझ में आते नहीं हैं, लेकिन जो भी देखता हूँ वो पसंद आता है। तो आई होप एटलीस्ट ये फीलिंग आपको भी आया होगा कि हाँ क्या हो रहा है नासा में, क्या ये रोवर लैंडर कौन मशीन, क्या थर्मल लेज़र, ये सब स्पेक्ट्रोमीटर, ये सब क्या हो रहा है, लेकिन हाँ हाँ कुछ अच्छा हो रहा है, इतना तो हो रहा है, ठीक है। आई होप ये हो पाया होगा।
अब ये देखो, ये ये मैंने न्यूज़पेपर से उठाया था, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा था ये डेटा। ये आपके काम का नहीं है, लेकिन एक अप्रिशिएशन, एक एक्नॉलेजमेंट उस सेंस में आपको ये पता चलेगा। जैसे आज तक देखो, जब भी कोई आदमी मून पे गया है, that has been hundred percent successful, ठीक है। एंड वैसे ही मान लीजिए कोई स्पेसक्राफ्ट सिर्फ ऑर्बिट करने के लिए गया है तो वो कितनी बार फेल किया है, चौबीस पच्चीस बार मान लीजिए, और कितनी बार वो पार्शियली फेलियर, और अकॉर्डिंगली डिफरेंट डिफरेंट परसेंटेज दिया हुआ है कि फ्लाई बाय सिर्फ मून के बगल से हमको होते हुए निकल जाना है, तो इसमें कितनी बार फेलियर हुआ है, कितनी बार सक्सेस हुआ है, अकॉर्डिंगली अलग अलग। मान लीजिए वहाँ पर रोबोट उतारना है आपको, इम्पैक्टर मतलब हार्ड क्रैशिंग है, तो आपको ये सब अलग अलग परसेंटेज, ये आपको एक आइडिया देगा कि मून का मिशन जनरली कितना टफ रहा है और उसके लिए कितना आपको काम करना पड़ता है, ठीक है। तो ये डेटा आपको याद नहीं करना है, it's just an appreciation, ठीक है। ये एक और बहुत अजीब सा डेटा है, 1960 में देखिए मून पे कितना मिशन जा रहा है, मतलब सिक्सटीज डिकेड की बातें हो रही है, यहाँ देख रहे हैं, और उसके बाद बीच में एकदम खाली हो जाता है, एंड then eventually थोड़ा सा फिर से स्टार्ट होना शुरू हुआ है, but six there is no way any decade can match up to the level of sixties, ठीक है। तो ये आप अपने दिमाग में आइडिया को रख सकते हैं, एंड कल को कोई क्वेश्चन आता है तो आपको ये पता होना चाहिए कि सिक्सटीन में सबसे ज़्यादा आपको स्पेसक्राफ्ट भेजे जा रहे थे। अब आता है basics terms used in Chandrayaan 3 mission. कुछ कुछ टर्म है जो बहुत रिपीट होते हैं तो उसके बारे में पता होना चाहिए। जैसे एक टर्म है सॉफ्ट लैंडिंग। अब सॉफ्ट लैंडिंग क्या होता है, तो इस बात को समझो कि जैसा कि मैंने आपको बताया था कि भले मून का ग्रेविटी जो है अर्थ के कंपेयर में बहुत कम है, लेकिन स्टिल वो आपको इतना सफिशिएंट है कि उस स्पेसक्राफ्ट को बहुत हाई स्पीड दे देता है। एंड अगर उसे बहुत हाई स्पीड मिला हुआ है तो उसे धीरे भी होना पड़ेगा, एटमॉस्फेयर है नहीं कि उसे धीरे अपने आप कर दे, तो फिर धीरे होगा कैसे? तो उसके पास प्रोपल्शन मीडियम होता है कि वो आग लगाता है, जो प्रोपल्शन मीडियम उसको अर्थ से ऊपर फेंका था, अभी वही प्रोपल्शन मीडियम उसको नीचे उतरते समय धीरे करेगा, ठीक है। वही का मतलब कि वही नहीं, मतलब कि वही सिस्टम, ठीक है। अब होता क्या है कि जब वो नीचे उतरता है तो आपको उसके स्पीड को रेगुलेट करना पड़ता है, और वो एल्गोरिदम के थ्रू, वो मतलब कि समझिए कंप्यूटर डेटा के थ्रू, आपके जनरली कॉमन लैंग्वेज में बोल रहा हूँ, हाँ, उस मशीन में पहले से फीडेड होता है कि आपको क्या करना है, कि आप जब इतना ऊपर होइएगा तो आप इतना ज़्यादा आग फेंकिएगा तो इतना जल्दी आपका स्पीड घट जाएगा, एंड इतना जल्दी घट जाएगा तो आप ऐसे धीरे धीरे उतर पाइएगा। इवेंचुअली इस धीरे धीरे उतरने वाले प्रोसेस को ही हम लोग सॉफ्ट लैंडिंग कहते हैं, and this is well regulated and well stipulated कि आपको किस डिस्टेंस पे कितना स्पीड रखना है एंड इवेंचुअली कैसे होगा ये चीज़, तो इसी को सॉफ्ट लैंडिंग कहते हैं। अगर मान लो सॉफ्ट लैंडिंग नहीं है तो फिर क्या होता है, तो उसको हार्ड क्रैश कहते हैं। अब ये क्या होता है कि अब वो मान लो स्पीड है आपको दो किलोमीटर पर सेकंड, सेकंड बोल रहा हूँ मैं, और ये किलोमीटर बोल रहा हूँ, मीटर नहीं बोल रहा हूँ। ये स्पीड से अगर वो आपको नीचे आ रहा है तो फिर क्या होगा, वो ऑब्वियसली क्रैश कर जाएगा, वो सारे मशीन्स टूट जाएंगे, लोहा लगकर इधर से उधर फेंका जाएगा। तो ये बातें आप समझ सकते हैं कि इवेंचुअली वहां पे सॉफ्ट लैंडिंग कितना important, because every experiments that you are going to carry out is, uh, on board, um, landers. अगर वो लैंडर ही नहीं रहा तो वो एक्सपेरिमेंट क्या होगा, तो फिर हमारे कोई फ़ायदा नहीं रह जाएगा। तो इसीलिए आपको इसका लैंडिंग ठीक से होना चाहिए। On reaching an altitude of about सौ से डेढ़ सौ metre, the lander using its sensor, इनमें जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके पास बहुत सारे पहले से कैलकुलेट करने वाले मशीन्स होते हैं। सेंसर क्या करेंगे कि हाइट नाप लेंगे, उसका टोपोग्राफी नाप लेंगे, हो सके रॉक का स्ट्रक्चर भी नाप लेते हो कि यहाँ पे अगर हम लोग, अ, अ, लैंड करेंगे तो क्या हो सकता है। And cameras would scan the surface to check the whether they are any obstacles और नॉट। तो आपको आइडिया लग गया कि सॉफ्ट लैंडिंग क्या होता है, और हार्ड क्रैश का भी मैंने आपको दे दिया कि वो क्या होता है। हार्ड क्रैश बोल रहा हूँ, हार्ड लैंडिंग नहीं बोल रहा हूँ मैं, सॉफ्ट लैंडिंग बोल रहा हूँ, ये बात रखिएगा। फिर लैंडर, लैंडर पे हमने इतना बात अब कर लिया, I don't think कि इस पर फिर से बोलने की कोई ज़रूरत है। On a space craft, space craft को मैंने आपको समझाया कि क्या है स्पेस क्राफ्ट और रॉकेट में डिफरेंस, तो I hope अब फिर से समझाने की ज़रूरत नहीं है। The lander module is a part of that will descend towards the astronomical body in case Chandrayaan, जो कि मून होगा। लैंडर्स आर डिजाइन, जैसे कि मान लो मार्स अगर होता है यहाँ पे तो क्या फिर Chandrayaan होता? नहीं, वो अपना ऑल्दो अपने मार्स मिशन में लैंडर था ही नहीं, तो वो ऑर्बिटर था, वो बस ऑर्बिट कर रहा है। लेकिन मान लीजिए, अ, जैसे अमेरिका ने भेजा है तो वो अब उसके पास रोवर भी है, लैंडर भी है, सब कुछ है, ठीक है। Landers are designed and developed to make soft landing, ठीक है, जो कि हमने पिछले, अ, स्लाइड में पढ़ा। रोवर ये उससे निकल के अराउंड घूमने वाला चीज़ है, ठीक है। रोव एक वर्ड होता है, वो वही होता है। तो इवेंचुअली रोवर से आपको पता लग गया कि ये क्या है, लैंडर और रोवर में अंतर क्या है। फिर मून साउथ पोलर रीजन, ये moon south pole, south pole सुन रहे हैं, ये क्या है। तो, अ, at the lunar south pole the sun, ये देखो ये सब लाइन आपको याद करने की जरूरत नहीं है कि इतना क्या क्या है ये सब। The sun hovers below और just above the horizon creating a temperature upward of, uh, मतलब इससे ऊपर generally. However, some of these craters are home to permanently shadowed region that haven't seen sunlight in billions of years. ये देख रहे हो, यही जो मैं आपको बता रहा था शुरुआत क्लास में कि वहाँ पे बहुत ऐसे एरिया हैं जो कि आपको इंफॉर्मेशन दे सकती हैं ऐसे चीज़ों के बारे में जो कि आपको बहुत प्री हिस्टोरिक है। मतलब प्री हिस्टोरिक भी गलत ही वर्ड है, हिस्टोरिक तो मतलब ह्यूमन स्केल वाली चीज़ है, ये जियोलॉजिकल स्केल के बारे में बात हो रहा है। And experience temperature as low as आपको माइनस दो सौ तीन। ये सब न्यूमेरिकल वैल्यू आपको याद नहीं रखना है, बस साउथ पोल का क्या इंपॉर्टेंस है ये यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है।
अब आता है what is automatic landing sequence, कि हमने ये तो देखा कि सॉफ्ट लैंडिंग हो रहा है, लेकिन इसको जैसे A L S, A L S हम लोग बोलते रहेंगे हमेशा, जनरली आप टर्म सुनिएगा अगर इसके बारे में पढ़िएगा तो। तो ये होता क्या है ऑटोमेटिक लैंडिंग सीक्वेंस। तो इसमें देखो अलग-अलग स्टेज के ना अलग-अलग नाम दिए गए हैं, और ये नाम आपको क्योंकि हर स्टेज का अलग-अलग इंपॉर्टेंस है, इसीलिए इसको अलग-अलग नाम देके इवेंचुअली उस स्टेज में क्या होता है ये बताया गया है। यहाँ पे हम देखते हैं कि वो कैसे काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बताया गया कि A L S is critical part of the Chandrayaan 3 landing person. Upon receiving the A L S command, ये क्या लैंडिंग मॉड्यूल, ठीक है, activates its throttleable engine for a power descent. मतलब देखो आपको, अ, जो लैंडिंग मॉड्यूल था आपको, अ, उसको सिग्नल मिलता है कि मान लो आपको इसरो से मिला सिग्नल कि अब भाई तुमको, अ, नीचे जाने का समय आ गया है, क्या कि हमको लगता है कि सब कुछ सही है, तो ये एक्टिवेट करेगा कि अब नीचे जाने वाला मशीन। अब isro mission operation team closely, और जो वही जो मैंने बोला, मॉनिटर कर रहा है कि कैसे वो डिसेंड कर रहा है। द रिक्वायर्ड कमांड्स, जो कि मान लो, आ, कुछ नीचे कर, होते समय कुछ दिक्कत हो रहा है या कुछ और करना है या कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला और इसरो ने तुरंत डिसाइड किया कि नहीं हमें अब ये नहीं कैंसिल करना पड़ेगा, जो भी एक अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन आ जाए तो कहाँ से ऑर्डर मिलेगा, I D S N, ये पता होना चाहिए। वहाँ पे इसरो मत लिख देना, Indian deep space network, obviously network ही तो लिंक करेगा, इसीलिए ये इंस्टीट्यूट का नाम आपको पता होना चाहिए कि I D S N क्या है, ठीक है। आ, फैसिलिटी जो कि आपको इंफॉर्मेशन देते रहेगा, मतलब कि उसे टच में रहेगा कि करना क्या, क्या, क्या नहीं करना, ठीक है। अब देखो स्टेजेस ऑफ डिसेंट, ये तो हमारा क्या था कि ए एल एस में क्या होता है, इसमें हम ये आइडिया लग गए कि, आम, इन, आपको I D S N से जो मॉड्यूल है अपना लैंडिंग मॉड्यूल, उसको कहीं ना कहीं कंट्रोल किया जा रहा है। अब कंट्रोल करके जो डिसेंट हो रहा है वो कैसा हो रहा है ये यहाँ पे हम लोग देखने जा रहे हैं, ठीक है। अब डिसेंट में पहला क्या होता है कि during the landing phase when the L M landing module, ठीक है, is at an altitude of 30 kilometre, it enters the stage of powered braking. जैसे कि आपको मैंने बताया था स्पीड जो होता है इसका आपको शुरुआत में लगभग 1.6 1.8 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। अब वहां से इसको ऐसे स्पीड पे जब पहुंचना है, जमीन पे जब तक पहुंचे तब तक इसका स्पीड जीरो हो जाए। और आप इस बात को समझिए, आप जब चीज़ों को ऊपर फेंकते हैं तो वो धीरे होता है, जब चीज़ों को नीचे फेंकते हैं तो वो और तेज होता है। तो हम यहाँ पर उल्टा बात बोल रहे हैं कि चीज़ों को नीचे आना है, that is on the moon surface, और उसका ऑलरेडी स्पीड लगभग 1.6 किलोमीटर पर सेकेंड है, and still we are expecting कि जब तक मून सरफेस पे पहुंचे उसका स्पीड जो हो वो ऑलमोस्ट जीरो हो, जबकि अगर आप नॉर्मल सेंस से जाओगे तो ये 1.6 किलोमीटर पर सेकंड शायद 3 किलोमीटर पर सेकंड होना जाना चाहिए था, क्योंकि वो नीचे गिर रहा है और मून के ग्रेविटी की तरफ आ रहा है, ठीक है, मतलब मून के सरफेस की तरफ आ रहा है। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ हम ऐसा कर रहे हैं जो कि इसको ऊपर ढकेलेगा, तभी तो ये अगर इतने स्पीड से गिर रहा है, अगर हम कुछ ऐसे नीचे से फोर्स ना लगाएं तो ये कभी रुकेगा ही नहीं। तो हम ये कैसे फोर्स लगेगा वो हमारा अगला सेक्शन है। This phase involves using its four thruster engine. यही फोर्स लगाता है कि मान लो ये चीज़ गिर रहा है, अपना ये लैंडर है, अब ये फिर से आग नीचे फेंकने लगा, ऐसा फोर थ्रस्टर है। अभी जैसे आग फेंके, फेंकेगा नीचे, वैसे ही ये ऊपर फेंकाएगा, तो इवेंचुअली जो उसका नेचुरल कॉल था नीचे गिरने का उसको कंपनसेट करने लगेगा। वही यहाँ पे बोल रहा है, इसको रेट्रो फायरिंग बोलते हैं, ठीक है। Them to gradually reduce its speed, speed and preventing a crash due to the moon's gravity, ठीक है। अब आता है एट एन, अभी हम लोग कहाँ पे थे, 30 किलोमीटर से देखो हम लोग 7 किलोमीटर लगभग पहुंच गए हैं। At an altitude of, uh, 7 kilometre L M will have only 2 engine shutting down its other 2, ठीक है। क्यों? क्योंकि आ, और मनूवरिंग के लिए अभी शायद तुमको और भी ज़्यादा, मतलब देखते हैं अगर फ्यूल चाहिए और मनूवरिंग में और क्या काम पड़ेगा दो उसका, ये बातें यहाँ पे देखेंगे हम लोग। This manoeuvring aims to provide reverse thrust to the lander as it descends further, मतलब कि और भी इसको थ्रस्ट दिया जा रहा है कि स्पीड इसका कम होते जाए और इसका लोकेशन सही हो, ठीक है। अब आता है one of the challenge, one of the challenge. अब जैसे लैंडर जब वहाँ पे लैंड करता है मून पे, तो वहाँ पे डस्ट है। अब डस्ट है तो इम्पैक्ट होगा, इम्पैक्ट होगा तो डस्ट अच्छा खासा उड़ सकता है। अब अच्छा खासा डस्ट उड़ेगा तो हो सके आपको मशीन्स को ख़राब कर सकता है। तो यही बात यहाँ पे हो रही है कि one of the challenging challenge the lander may face upon landing is lunar dust resulting from the firing of onboard engine close to the lunar surface. कि चार हम चलाए हुए हैं आपको क्या थ्रस्ट, और वो पूरा हवा नीचे फेंके, हवा गलत वर्ड है, समझिए फो प्रेशर अपना डाले जा रहा है और इवेंचुअली उसके कारण डस्ट उड़ने लगे, तो हो सके पता चलेगा कि आपके पूरे मिशन को ख़राब कर दे। तो इसीलिए टू थ्रस्ट को मतलब रोकना वन ऑफ द रीजन वो भी हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया स्टेजेस ऑफ डिसेंट की इसमें कैसे काम कर रहा है। अब आता है कि ऑब्जेक्टिव, chandrayaan का ऑब्जेक्टिव क्या है। तो सबसे पहले तो इसका ऑब्जेक्टिव वही है कि हमें सॉफ्ट लैंडिंग करना है, हार्ड क्रैश नहीं करना, because until we do the soft landing कुछ हो ही नहीं सकता है। तो सॉफ्ट लैंडिंग इटसेल्फ एक बहुत ग्रूसम और बहुत ग्रूसम तो गलत वर्ड हो गया, बहुत आपको मेटिकुलस प्रोसेस है कि आपको हर चीज़ एकदम सही करनी होगी, एक चीज़ भी ख़राब होगा तो आपका पूरा प्रोसेस ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो यही बोल रहा आपको अच्छा ये तो वन ऑफ द प्रोसेस है। मैं आपको सबसे मेन जैसे बताया आपको कि सॉफ्ट लैंडिंग है। अब सॉफ्ट लैंडिंग कर गए हैं, अब उसके बाद उसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा, एक्सपेरिमेंट करना होगा। तो वो एक्सपेरिमेंट का हिस्सा यहाँ पे जो कि हमने पहले किया हुआ है, तो इसको बस फास्ट रीड करेंगे कि derive chemical composition and inference chemical composition, मतलब कि कैसा है वहाँ का सामान सब, मतलब पत्थर वत्थर ये सब, एंड इन्फर मिनरलोजिकल कॉम्पोजिशन कि उस पत्थर में, सॉइल में, स्ट्रक्चर में वहाँ के कैसा कैसा मिनरल। तो ये कौन कर रहा है आपको, ये लिब्स कर रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था जिसके एंड में एस हो, और कहाँ गया ए पी एक्स लिब्स, ये कहीं ना कहीं आपको लाइट से मिनरल को जज करने का कोशिश करेगा, और वही यहाँ पे बताया जा रहा है। तो इसमें केमिकल कॉम्पोजिशन और मिनरल कॉम्पोजिशन के बारे में हो गई, और यहाँ पे क्या बात हो रहा है, एलिमेंटल कॉम्पोजिशन के बारे में बात हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अलग-अलग तरीके से बेसिकली हम उसके कॉम्पोजिशन को जानने की कोशिश कर रहे हैं। एक का में केमिकल क्या क्या कंपाउंड है, एक में एलिमेंट क्या क्या है, मतलब और प्रिसाइज नोइंग, ठीक है। तो यहाँ पे दो एक्सपेरिमेंट हो गया। ये बताइए आपको याद है तो किस पे था, ये लैंडर पे था, आ, फिर आ, क्या दूसरा होता है, रोवर पे था, उसका तो चलिए उस पर तो एक ही है तो वो आपको याद रहेगा। ये बताइए आपको किस पे था, अगर याद है तो ये आपको रोवर पे था। अब आता है आपको लैंडर वाले पे, ठीक है। इस पे क्या था आपको पहले रामभा, देखिए किसमें आपको आ, एस नहीं मिल रहा, इसको एस मत गिन लेना यार। आ, फिर आपको क्योंकि वो एस स्पेक्ट्रम वाला है, यहाँ पे सरफेस वाला है, और फिर ये क्या है आपको इल्सा, ये सेस्मिक वाला है, ठीक है। स्पेक्ट्रम वाला वही है, इसलिए वो लाइट वाला है और वो आपको कॉम्पोजिशन कर रहा है। और यहाँ पे आपको क्या हो रहा है कि एक जगह आपको उसका जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर उसका सेस्मिक वेव से निकालेंगे, फिर आपको ये हीट से उसको इवेंचुअली वहाँ पे हम लोग उसके सरफेस नियर जो होता है वहाँ पे हम लोग थर्मल प्रॉपर्टीज़ निकाल रहे हैं। यहाँ पे नियर सरफेस प्लाज्मा मतलब आयन और इलेक्ट्रॉन्स जो भी बनाता है प्लाज्मा उसको सर्च कर रहे हैं। तो ये अलग-अलग जो हम लोग कवर कर चुके हैं तो उसको रिपीट अब बार-बार क्या ही करें, ठीक है। अब रिकॉर्ड्स ऑफ chandrayaan, अब रिकॉर्ड्स ऑफ chandrayaan क्या है, मतलब कि chandrayaan 3 अगर लैंड करता है, जो कि अब कर चुका है, बिकॉज आई नो, बिकॉज मैं जब पढ़ा रहा हूँ वो chandrayaan लैंड कर चुका है, ठीक है। So first of all congratulation. Second कि मैंने वीडियो देखा यार, मज़ा आ गया था। आप I don't know कि आपने देखा कि नहीं देखा, मैं जब देख रहा था तो मतलब गूज बम्प आ जाता है एकदम लिटरली आपको, मतलब जैसे होता है ना कि आप क्रिकेट खेल रहे हैं और आपको तीन बॉल में तेरह रन चाहिए, आपसे बनने का बड़ा कम उम्मीद है, लेकिन आपने दो छक्का मार के एक रन ले लिया, वो वाली बात थी एकदम कि एकदम हार्ट बीट तेज, वो वाला सिचुएशन बन जाता है, ठीक है। अब रिकॉर्ड्स ऑफ chandrayaan क्या है तो देखते हैं हम ये क्या क्या chandrayaan 3 पहले रिकॉर्ड बनाता है और क्या पहले भी chandrayaan वाले ने किसी ने कुछ रिकॉर्ड बनाया था, तो देखते हैं। Through isro chandrayaan 3 mission success India will become the only, ये बहुत बड़ा बात है, Only country to land its spacecraft on the south pole region of the moon. तो ये फैक्ट तो आपको पता होना ही चाहिए। This is not the only fact for India, it's one the, मतलब कि वर्ल्ड में ये पहली बार ऐसा हो रहा है, तो ये बहुत बड़ा बात है, ठीक है। India will become the second country along with China to have its operating rover in the moon, on the moon. मतलब कि अभी, अभी 23 तारीख के शाम में आपको मून पे बस दो ही रोवर है, आपको एक इंडिया का एक चाइना का, ठीक है। India will become the fourth country, uh, to do a soft landing on the moon. पहले चार कौन कौन है? तो यूएस, uh, चाइना, uh, सोवियत, uh, और इंडिया फोर्थ हो गया, ठीक है। तो सोवियत देखिए यहाँ पे सोवियत लिखा हुआ है, रशिया नहीं लिखा हुआ है, इस पे गलती मत करिएगा, ठीक है। यहाँ पे बहुत लोग वहाँ पे रशिया लिख देगा, वहाँ पे आप ठीक करके आ जाइएगा। सबसे बड़ी बात क्या है कि हो सके उसको सही भी मान लिया जाए स्टेट वाले पीएससी में, जनरली होता है कि नहीं नहीं ये तो हम लोग सोवियत ही कहना चाह रहे थे, यहाँ पे लिख दिया था रशिया, और जबकि वो गलत है, ठीक है। तो ये आपके दो तीन रिकॉर्ड हमारे हो चुके हैं ऑलरेडी, और ये तीनों रिकॉर्ड अभी chandrayaan 3 को लेके हैं, ठीक है। India found the frozen water, ये क्या हो गया, ये chandrayaan 1 को लेके है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अपना chandrayaan जो 2 था वो आपको क्रैश कर गया था, वो मतलब कि हार्ड क्रैश था उसका, ठीक है। आ, तो India found frozen water deposits, frozen water deposits in the darkest and the coldest part of the moon region. बस आपको ये याद रखना है कि फ्रोजन वाटर डिपॉजिट chandrayaan 1 था, ये आप याद रखिए। Chandrayaan was the first mission of the moon. Launch कब था? ये 2008 था, अभी 2023 चल रहा है, अ, 23, 2019 में क्या हुआ था भाई? 2019 में आप बताइए। isro chandrayaan 3 mission cost, ये हटाओ, ये, ये न्यूज़पेपर से टेपा होगा तो ये आ गया होगा। isro chandrayaan 3, ये देखो, ये, ये, ये बात ये जानने का ज़रूरत नहीं है, आ, याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ सिंस ये सब बातें बहुत चलती हैं इसीलिए मुझे लगा कि आप दे दो कि ये जो बहुत चीप प्राइस में बना है, और इसीलिए वर्ल्ड में जनरली ये इस बात को रिफ्लेक्ट करता है कि इंडिया का जो इसरो है बहुत केपेबल है कि सस्ते दाम पे भी बहुत अच्छा चीज़ बना सकता है। आप बात को समझिए कि साउथ पोल पे कोई नहीं पहुंचा है, यहाँ अमेरिका खड़ा है, यहाँ पे यूरोप खड़ा है, जिसे पर पैसों का पूरा खदान भरा हुआ है, टेक्नोलॉजी की कोई कमी नहीं है, ट्राई वो भी कर रहे हैं, आपको ऐसा नहीं कि वो ट्राई भी नहीं कर रहे हैं, एंड स्टिल अभी वो नहीं पहुंचे, हम लोग इतने सस्ते दाम में वहाँ पहुँच गए। तो मतलब कि हमारा दिमाग इतना सही चला है चीज़ों को कि सस्ते में आपको बहुत सही प्रोडक्ट बना दिए, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पे बताई जा रही है, तो आपको ये चार तो याद रखिएगा, पांचवा बस आपके जानने के लिए।
अब आता है why south pole of moon. इसका मैंने आपको fair bit of idea already दे चुका हूँ, तो इसमें मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, लेकिन थोड़ा टेक्निकल बातें हैं तो देखते हैं क्या। The landing site is near the south pole of the moon at 70 degree latitude. ये आ सकता है तो ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि वहां दे देगा कि 90 डिग्री पे लैंड हुआ है एकदम साउथ पे, नहीं भाई ऐसा नहीं है। All of the previous spacecraft have landed on the moon have landed in the region of the moon's equator और उसके अराउंड, ऐसा नहीं कि उस इक्वेटर पे, because it's easier and safer. Sunlight is also present equate इस वाले पार्ट पे, जो कि आपको अगर सनलाइट है तो उसका सोलर वाला निकला हुआ है, सोलर वाला निकला है तो उसको एक एक्स्ट्रा फ्यूल मिला हुआ है कि डिसेंड आराम से कर सकता है। तो ये वाली बातें यहाँ पे हो रही है कि आपको एक सेफर रीजन वहाँ पे क्यों है। अब और वही आपको पोल वाला जो रीजन है वो क्यों इतना टफ है, ठीक है, ये बातें यहाँ पे हो रही है। अब many parts lie in a completely dark, जो कि हमारे साउथ पोल की बात है, completely dark region without sunlight and temperature can go below 230, minus 230, जो कि आपको डिफिकल्टी ऑपरेशन में, आप सोचो सोलर का ताकत तो नहीं मिल रहा है, लेकिन इतना जो कोल्ड टेम्परेचर है वो इटसेल्फ एक आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। आपको हो सके कोई इक्विपमेंट इतना आपको कॉन्ट्रैक्ट कर जाए या कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाए जो कि आप सोचे भी ना हो, ठीक है, क्योंकि इस टेम्परेचर पे जनरली हम लोग काम नहीं करते हैं, मतलब एक्सपेर नॉर्मल में तो नहीं करते हैं, लेकिन एक्सपेरिमेंट बेसिस पे भी ये बहुत लो टेम्परेचर है। The extremely cold temperature could mean that anything trapped in the region would, ये आपको वही बात बोल रहा था मैं कि आ, बहुत साल तक आपको जो एंशिएंट चीज़ है वहाँ का रेमिनेंट है वो हमें आपको बता सकती है कि आ, जब मून बना था तो वो उसी स्थिति में था, उस समय रॉक कैसे थे, उस समय सॉइल कैसे थे। The rocks and the soil and moon north and south poles could therefore provide clues to the early solar system. तो ये one of the major reason है साउथ पोल को यहाँ पे चुनने का कि हम लोग साउथ पोल पे क्यों लैंड करना चाहते हैं and why every other country is trying to land on the south pole. Can you imagine, suppose अपना रोवर जो है ये इन्फॉर्मेशन भेज देता है कि वहाँ पे एक ऐसा मिनरल है जिससे हम लोग सुपर कंडक्टर बना सकते हैं और इंडिया तुरंत अपने एक नया प्रोजेक्ट बनाए जो कि सुपर वहाँ से उस मिनरल को आ, लाने के लिए कुछ कुछ कर दे। तो ये ये कितना इंपॉर्टेंट सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स हो सकता है, तो ये कैसे पॉसिबल होता अगर आप ये काम कर पाएंगे तभी, ठीक है। अब आता है problem with the Chandrayaan 2। अब chandrayaan 2 में क्या हुआ था कि वो आ, वन तो सक्सेसफुल हो गया लेकिन टू सक्सेसफुल नहीं हो पाया और थ्री हम अच्छे कर गए। तो इसमें क्या हुआ था कि दोनों सॉफ्टवेयर का भी और हार्डवेयर दोनों का प्रॉब्लम आ गया था, ठीक है। इंस्टेड ऑफ जो हमारा सॉफ्ट लैंडिंग हुआ था वो हार्ड क्रैश हुआ था, ठीक है।
We are doing a failure. हाँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन है। हमने chandrayaan 2 में क्या कोशिश किया था कि हमको ये मिशन को सक्सीड करवाना है, और chandrayaan 3 में हम लोगों ने क्या कोशिश किया है कि इस मिशन को कैसे फेलियर से बचाना है। अब इसमें अंतर क्या पड़ता है, उसमें हम लोग ऑप्टिमिस्टिक होंगे कि ये कर देंगे तो ऐसा हो जाएगा। इसमें क्या है कि मान लो अच्छा ये वाला मिशन फेल किया तो हमारे पास ये बैकअप है, अच्छा ये वाला लेग टूट गया तो ये वाला एक कुंडी है, अच्छा ये वाला चीज़ नहीं निकल पाया तो ऊपर से कूद के निकल जाएगा। You get the idea, like there is always a backup rescue plan for the system जो कि हमने chandrayaan 3 में भेजा है, ताकि हम किसी भी स्थिति में कोई भी अनफोर्सीन सिचुएशन आए उसको हम लोग मनूवर कर ले वहाँ के कंडीशंस में, ठीक है। ये बातें यहाँ पे हो रही है, तो ये आप जान सकते हैं। ये अगर मेंस को क्वेश्चन आता है तो उसमें ये पॉइंट लिख सकते हैं, ठीक है। Chandrayaan 2 lost control over its descent 2 के बारे में हो रहा है। जब 7.2 किलोमीटर ऊपर था तो आपको, अ, इवेंचुअली अपना, अ, जो एल्गोरिदम है वो कंट्रोल लूज कर गया, एंड इवेंचुअली जब वो कहाँ पे एक छोटा सा, हाँ 400 मीटर ऊपर था तो लास्ट बार इंफॉर्मेशन दिया, उसके बाद वो क्या हुआ क्या नहीं हुआ किसी को कुछ पता नहीं, ठीक है। अ, the lander had slowed down 500 kilometre अस्सी, मतलब 600 किलोमीटर पर आवर, अ, जब क्रैश किया था, ठीक है। मतलब समझ रहे हो ना, आपको ये स्पीड बहुत ज़्यादा लगेगा, लेकिन जहाँ से वो आ रहा है वहाँ तो लगभग डेढ़ हज़ार किलोमीटर या उससे भी ऊपर स्पीड पे चल रहा था, ठीक है। तो ये बता रहा कि इस स्पीड पे वो क्रैश कर गया था। तो ये chandrayaan 2 का बेसिकली कहानी है कि उसमें हुआ क्या प्रॉब्लम, तो ये मैंने यहाँ पे आपको एक आइडिया दे दिया, ठीक है। अब lander does not have wheels, it has stilts और, uh, स्टिल्ट्स और लेग्स विच हैज, ये हम लोग chandrayaan, uh, इस जो chandrayaan में हमने सोचा था कि जहाँ पे हम लोग लैंड करवाएंगे वो जनरली आपको बस देखो 500 मीटर में आई 500 मीटर मतलब समझ लो यहाँ से थोड़ा दूर, एक वहाँ से थोड़ा दूर, मतलब 4-5 फुटबॉल ग्राउंड का जो साइज होता है उसी के बीच में लैंड करवा देंगे। अब हमको क्या पता यार वहाँ पे उसी एरिया में, आ, माउंटेन हो, थोड़ा सा पत्थर ज़्यादा हो और वहाँ पे लैंड किया ऐसे टिल्ट होकर गिर गया। ये तो अपना पहले ही गिर गया था, लेकिन मान लो होता भी तब भी होता। तो इस बार जैसा कि हमने आपको क्या बताया था कि हमारा इस बार है कि फेलियर को रोकना ज़्यादा है, तो इस बार देखो हमने अपना रेंज कितना बढ़ा दिया है कि इस बार हम बहुत बड़े एरिया में कि यहाँ ख़राब है तो दूसरे जगह चले जाएंगे, फिर ख़राब है तो तीसरे जगह चले जाएंगे, तो ये काम हम यहाँ पे कर रहे थे, ठीक है। A lander does not have wheels, it has, uh, legs which are supposed to touch down the lunar surface. The legs of Chandrayaan 3 has been, जो ये स्लाइड ये है कि हमने chandrayaan 3 में क्या-क्या इंप्रूवमेंट किया है ओवर द chandrayaan 2, इसको आप लिख सकते हैं, ज़रूर लिखिएगा because this could be a part कि chandrayaan 3 क्यों सक्सेसफुल हुआ है। तो ये सब आपको, क्योंकि वो स्टेबिलिटी, अ, बेटर रहेगा। इसमें हमने देखा कि ये एरिया अपने लिए ज़्यादा चुना कि कहाँ पे लैंड करना है। फिर लैंडर इज कैरिंग, इसमें आपको एक्स्ट्रा फ्यूल है कि लास्ट मिनट में कभी मनूवरिंग में काम आ सकता है। फिर इसके सोलर पैनल 4 हैं जो पिछले बार 2 थे। तो ये सब इंप्रूवमेंट हुआ है आपको chandrayaan 3 में ओवर द chandrayaan 2, ठीक है।
आ, आ, वही बात बोल रही है कि आपको जो चार सोलर पैनल वाला बात थी कि इन केस आपको सोलर एनर्जी का थोड़ा सा भी ताकत आपको लास्ट में मनूवरिंग के लिए काम आ जाए, तो यहाँ पे वो बात, बात बताया जा रहा है कि कैसे आपको छोटा छोटा रिसोर्सेज में आपको चेंजेस लाके उसको कम्प्लीटली चेंज किया गया। अब एक टर्म था 15 मिनट्स ऑफ टेरर, इसका भी बड़ा आ, नाम लिया जाता है। तो ये होता क्या है? तो ये बेसिकली क्या है कि वो जब लास्ट डिसेंट होता है तो ऑलमोस्ट जो डिसेंट होता है ना वो मशीन के कब्जे में आ जाता है। मशीन मतलब कि अपना लैंडर। अब वो जो भी उसको एल्गोरिदम मिला हुआ है वो वहां पे जो भी देख रहा है अपने सेंसर के थ्रू, कैमरा के थ्रू, उसके अराउंड से खुद डिसीजन लेता है एंड अपने स्पीड को कम ज़्यादा जो भी करना है वो करते रहता है। ज़्यादा क्या ही करेगा, कम ही करता है, ठीक है। तो इसीलिए क्योंकि ये इतने हाई स्पीड से इतने कम स्पीड पे ऑलमोस्ट ज़ीरो पे आना है और डिसीजन आप ही ले रहे हो, तो इसीलिए इसमें कुछ भी हो सकता है। एंड the fact that कुछ भी हो सकता है, इसीलिए 15 मिनट ऑफ टेरर कहा गया है। अब एक्सप्लोर करते हैं कि ये होता क्या है। मैंने आपको एक बेसिक आइडिया दे दिया कि ये होता क्या है। तो इसके तीन चार फेज है, पहले हम लोग उस फेज को देख लेते हैं। तो rough braking phase, attitude hold phase, फिर फाइन ब्रेकिंग फेज, रफ से फाइन पे आ गए हम लोग, और उसके बाद ये अपना फाइनल फेज, ठीक है। ये क्या था हम अब आके देखेंगे क्यों हम उसको मेंशन किए। रफ ब्रेकिंग फेज, जैसा कि नाम आ, देख सकते हैं कि एकदम हाई स्पीड से ये वाली जो बातें होती है वो यहाँ पे हो रही है, ठीक है। Rough braking phase would include reducing lander जो होता है हॉरिजॉन्टल, ये इतना डिटेल जानकर नहीं है, बस आप स्पीड जान के रखो, from a range of 1.68 kilometre, मतलब 1.7 kilometre per second, that is 6000 kilometre per hour के स्पीड से उसको जब ये 30 किलोमीटर पे हो, ऐसा भी नहीं कि 800-200 किलोमीटर ऊपर है, वो 800 भी कम है यार, 6000 किलोमीटर पर स्पीड आर के स्पीड से अगर चल रहा हो तो टू ऑलमोस्ट जीरो। अब वही जो मैंने आपको बात बताई कि टी वाली बात है, वो एकदम तेजी से आपको ब्रेक लगाया हमने। अब आता है आपको एटीट्यूड होल्ड फेज। ये क्या है, अब हम लोग लगभग 30 किलोमीटर से लगभग 7.5 किलोमीटर पे आ गए हैं। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि the lander will go into the attitude hold phase lasting around 10 second, during which it will tilt from horizontal to vertical position. अभी तक ऐसे करके ये आपको अपना स्पीड कम कर रहा था, अब ये ऐसे हो जाएगा ताकि लेग पे खड़ा होना है मुझे, तो इसीलिए यहाँ पे आपको सेकंड फेज में ये यहाँ पे है। अब 7.5 से ये लगभग 3.5 किलोमीटर पे पहुंच गया, ये हमारा दूसरा फेज खत्म हो गया, ठीक है। अब आता है हमारा तीसरा फेज। अब यहाँ पे फाइन ब्रेकिंग, हम लोग खड़ा हवा में खड़ा हो चुके हैं और 3.5 किलोमीटर नीचे और डिसेंड करना है। अब फाइन ब्रेकिंग में क्या होता है कि लास्ट अराउंड ये सेकंड वेकेंड हटाओ, जहां पे हम लैंडर को मूव ऑलमोस्ट पूरा वर्टिकली, ऐसा तो नहीं कि ऐसे था हवा में ऐसा सीधे हो जाएगा, वो धीरे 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 होगा, तो यहाँ पहुंचते पहुंचते ऑलमोस्ट वर्टिकल हो चुके हैं। अब यहाँ से कि फाइनल जो होता है ये आपको to the landing position the altitude will come down to 800 से 900 मीटर, मतलब कि यहाँ पे लगभग 800-900 मीटर पे आके हमारा स्पीड ऑलमोस्ट जीरो हो जाना चाहिए, ताकि उसके बाद हम लोग यूनिफॉर्म स्पीड से, आइडिया है वो ना हो अलग बात है, जैसे मैं देख रहा था तो 100% तो जीरो नहीं हो पा रहा था, आ, तो आइडिया है कि वहाँ से आप एकदम नॉर्मल तरीके से उतरे, कोई एक्सेलरेशन ना हो, लेकिन आइडिया है कि 800-900 के बाद कोई एक्सेलरेशन ना हो। अब देखो Chandrayaan 2 में क्या हुआ था, it was between the attitude hold phase, मतलब कि अपना पिछला वाला वो कहाँ पे था, लगभग 25 किलोमीटर था या 30 था, आई थिंक 25 किलोमीटर वाला था। आ, वहां से फाइन ब्रेकिंग फेज के बीच में ही वो क्रैश कर गया था, मतलब कि फाइन ब्रेकिंग के नीचे जा भी, जा भी नहीं पाया था, और यहाँ पे वो क्रैश करके इवेंचुअली हमसे कनेक्शन लूज कर गया था, ठीक है। फिर टर्मिनल डिसेंट, वही जो 800 मीटर के बाद है उसको कहते हैं हम लोग चौथा स्टेज टर्मिनल डिसेंट। नाम याद रख सकते हो, आएगा बहुत कम चांस है, लेकिन जान सकते हो कि ये होता क्या है। Is the final stage when the spacecraft suppose to descend totally vertically onto the surface, ठीक है। ये अपना टर्मिनल मतलब चार स्टेज था, रफ ब्रेकिंग, फिर आपको एटीट्यूड होल्ड, फिर आपको था फाइन ब्रेकिंग, और चौथा टर्मिनल डिसेंट, ठीक है। आ, फिर what happened after Chandrayaan 3, what happens, मतलब Chandrayaan 3 सक्सेसफुल हो गया, अब क्या क्या होगा भाई उस पर, तो आपको वही जो पेलोड किया आ, कैरी कर रहा है उस पर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स होंगे। तो the six payload on the Vikram lander and the rover, six, तो मैंने तो सात बोला था भाई, एक अपना प्रोपल्शन पे है, ये गलती मत करिएगा, ऐसे ही फंसा देगा आपको। यहाँ पे दो बात को याद रखिए कि जो मून पे है वो छः है, एक हवा में है आपको, ठीक है, प्रोपल्शन मीडियम के पास। आ, तो six payload on the Vikram lander and rover Pragyan remain the same as the previous mission. ये Chandrayaan 2 में भी यही रखा गया था, लेकिन वो क्रैश कर गया था, इसलिए उसको मौका ही नहीं मिला। वो छः क्या क्या है तो मैंने आपके लिए एक जगह पे रख के रख, रख के दे दिया। ये फोर किस पे रहेगा, तो ये अपना लैंडर पे है, ठीक है। इसको आप देख सकते हैं, इसको कितनी बार रिपीट करेंगे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। इसका मतलब जनरल फंक्शंस मैंने दे दिया कि लूनर क्वेक्स को स्टडी करना, thermal properties of the lunar surface. ये आप बताइए, कोई याद है? ये चैस्ट का था, ये आपको इल्सा का था, फिर आपको changes in the plasma near, ये बताइए ये रामभा था कि नहीं था? मैं आपको क्वेश्चन कर रहा हूँ। फिर आपको passive experiment to help accurately measure the distance, ये बताइए ये, ये कौन था? इल्सा तो मैंने यूज़ कर लिया, एक और था बताइए। द फोर्थ, ये तो रिफ्लेक्टोमीटर वाला था जो नासा ने भेजा था। फिर payload on the rover, lander ने हम देख लिया, अब रोवर में कौन आता है, तो ए पी एक्स एस, जो दोनों में आपको एस वाला था, दूसरा था लिब्स। अब बताइए इसमें ए पी एक्स एस कौन है और लिब्स कौन है, ठीक है।
अब मिसलिनियस, अब वो कुछ ऐसे फैक्ट्स जो कि जनरली आपको वर्ल्ड से कुछ रिलेटेड हैं, कुछ आ, आ, इसके अराउंड वाले बात से आते हैं, तो वो भी हमें पता होना चाहिए वो क्या क्या है। चलो देखते हैं कि वो क्या क्या बात है। तो पहला कि 2014 में India became the first Asian nations to put a craft into the orbit of the Mars. Asian बोल रहे हैं, वर्ल्ड का नहीं बोल रहे हैं, और यहाँ बात मार्स का हो रहा है, ये याद रखिएगा, ठीक है। मिसलिनियस सेक्शन है तो उसके अराउंड वाली बातें हो रही है। एंड uh, उसके बाद ये ये एक फैक्ट हो गया। दूसरा 1999 में पहली बार डिसाइड हुआ था कि लूनर मिशन स्टार्ट किया जाएगा। किसने स्टार्ट करवाया था? तो वाजपेयी जी ने करवाया था। फिर रशिया जो होता है इसका फर्स्ट मून मिशन आपको था इन 47 इयर्स, जो अभी फेल किया है, लूना 25 है वो। आपको ऑप्शन दे देगा वो लूना 24 है, लूना 26 है, तो ये पता होना चाहिए, ठीक है, कि आपको 25 वाला आपको फेल किया है स्पेसक्राफ्ट जो कि क्रैश कर गया। अब इसके पहले भी कोई ट्राई कर रहा था कि हाँ ट्राई कर रहा था, prior private Japanese space I space इसको कहते हैं, आई स्पाइस, ठीक है। तो ये हमारा लूना हो गया, आई स्पेस हो गया, ये जो दो आपको क्रैश कर गया है, आपको इवेंचुअली इसको अप्रैल में किया था, ये तो अभी तुरंत किया गया था। तो ये लूना 25 आई स्पेस दो हमारा जापानीज एंड रशियन हो चुका है। अब आता है कि आवर, ये बात बड़ा अजीब है, ये मैंने इसलिए लिया है क्योंकि बस मुझे बताना था, एग्जामिनेशन के पर्पज से इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। जब chandrayaan 1 आपको प्लान किया गया था और आ, उस समय के प्रेसिडेंट थे हमारे एक्स मतलब लेट एपीजे अब्दुल अब्दुल कलाम, उन्होंने जाकर साइंटिस्ट से पूछा इसरो के कि ठीक है हम लोग chandrayaan भेज रहे हैं, लेकिन चांद पे हम लोग, वो एक ऑर्बिटर मिशन था, वो सिर्फ आपको चांद के अराउंड घूमने वाला बात था, तो क्या हम चांद पे कुछ नहीं भेजेंगे क्या? तो साइंटिस्ट ने बोला नहीं सर ये तो ऑर्बिटर मिशन है, लैंडर है नहीं, तो उस पर क्या ही जाएगा। तो फिर आ, कलाम सर ने बोला कि नहीं ये सही नहीं हो रहा, ऐसे कैसे हो सकता है, क्या सबूत फिर कि हम वहाँ मून पे गए, कुछ तो सबूत देखना पड़ेगा। तो अब साइंटिस्ट भी बड़े परेशान, अब वो खुद साइंटिस्ट, उस पर से वो प्रेसिडेंट, तो कैसे नकारे। तो फिर जो प्लान था उसमें चेंजेस लाए गए एंड इवेंचुअली सोचा गया कि हम कुछ वहाँ पे ऐसा ड्रॉप करेंगे जो कि एक सिग्नेचर होगा इंडिया का कि ये चीज़ यहाँ पे है, तो मतलब कि हाँ इंडिया कभी ना कभी आया था। अब वो क्या था वो हम देखते हैं, ठीक है। तो our ex president Chandrayaan 1 mission then suggested that spacecraft carry an instrument that could be made to fall on the moon surface as a proof that we went to moon. Moon impact probe, ये लाइन, ये वर्ड याद रखना, moon impact probe hit the lunar surface and became the first Indian object on the moon. तो यहाँ पे लोग chandrayaan लिख के आ जाएंगे और 100% chandrayaan लिख के आ जाएंगे और वो गलत हो जाएगा। तो आंसर यहाँ पे जो इस लाइन को लेकिन अच्छे से समझ लेना, ठीक है, कि मून इम्पैक्ट प्रोब ऐसा एक सामान है जो कि चांद पे गिराया गया, ठीक, क्योंकि chandrayaan 1 एक ऑर्बिटर था, तो ये इस बात को डिफरेंस आप समझ लीजिएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा। फिर India has not yet announce follow up mission to Chandrayaan 3, मतलब Chandrayaan 4, 5, 6 अभी लाइनअप नहीं हुआ है, लेकिन वो फ्यूचर में होगा ही। लेकिन उससे इंपॉर्टेंट बात क्या है, India will before those sent another moon mission in collaboration with Japan. ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कहते हैं लूपेक्स, ठीक है। मतलब कि, अ, इंडिया चाँद पे कोई चीज़ भेज रहा है लेकिन वो जापान के साथ भेज रहा है, लेकिन Chandrayaan 4 5 अभी लाइनअप नहीं है, ठीक है। तो mission is likely to be launch in, uh, 2024-25, अभी 23 चल रहा है, ठीक है। तो इसका नाम क्या है, लूपेक्स, ये ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। फिर over the last decade 5 countries have attempted to land on the moon. अब वो 5 कौन कौन है, तो इंडिया तो फोर्थ ऑलरेडी बन गया है आपको साउथ पोल पे जाने, मून पे जाने वाला, साउथ पोल पे तो फर्स्ट है, ठीक है। तो चाइना ये तो फोर्थ में, वो 4 में आता ही आता है, इंडिया आ गया, फिर रशिया आ गया, आ, अच्छा ये लास्ट डिकेड की बातें हो रही है इसलिए लास्ट डिकेड में मतलब कि अमेरिका ट्राई ही नहीं किया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, over the last decade 5 countries have attempted to land on the moon, China, Israel, India, Japan, Russia. Only China has succeeded so far. ये बात याद रखिएगा, ठीक है, कि जैसा कि हमने बताया था कि अभी इन प्रेजेंट ऑन 23 अगस्त 2023 ही तो है, गजब, ये तो कोइंसिडेंस हो गया। हाँ, 2023 आपको, अ, चाँद पे बस 2 ही रोवर घूम रहे हैं, एक है आपको इंडिया का, एक है जापान का। The moon mission from the Israel and the Japan, ठीक है। एक तो हमने अभी आ, आई स्पेस देख लिया था जापान का जो एक क्रैश किया, रशिया का देख लिया लूना, अब इसराइल का बचा हुआ वो देखते हैं। हाँ, इसको क्या कहते हैं, बर्शीट और Hakuto R respectively was sent by the private companies, ठीक है। ये भी बात आपको जानना है कि ये प्राइवेट कंपनी, वहाँ का कंपनी नहीं भेजे भी, मतलब बहुत बड़ी बात है कि वहाँ के प्राइवेट कंपनी इतना एडवांस है कि वो आपको कम्प्लीटली ऐसे मिशन बना दे रहे हैं, ये बहुत ही बड़ा बात है, ठीक है। तो ये नाम जान सकते हैं आपको, ये एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। ल-, अ, जापान क्या है कि, अ, is ready to send his moon, uh, mission, it is called SLIM. ये आपको जापान फिर से भेजने का सोच रहा है, अ, इसको smart lander for investigation moon. तो ये आपको दे सकता है मैच द फॉलोइंग में कि स्लिम से मैच करिए, रशिया या, उम, जो भी ऐसे आपको कंट्रीज दे देंगे, मतलब ये, ये सब वर्ड आपको याद रखना है कि ये क्या क्या है, ठीक है। फिर आता है वर्ल्ड मून मिशंस। ये आपको क्या है, तो even though the successful landing has been achieved more than 20 times, मतलब लैंडिंग के बारे में बोल रहे हैं। अब ये लैंडिंग में आपको दो टाइप हो सकते हैं, सिर्फ लैंडर हो या आपको क्रू, मतलब कि आदमी वाले आदमी भी वहाँ पे लैंड किए, दोनों आएँगे इसमें। तो वो ऐसे कितने हो चुके हैं अभी तक 20, अब तो इंडिया का हो गया तो अब 21 आएगा, ठीक है। Times including 6 times with human being on board, the technology clearly has not been mastered yet. मतलब कि अभी भी लोगों को मतलब इस बात का डर लगता है कि जो भेज रहे हैं अपने टेक्नोलॉजी में श्योर नहीं है कि वो सही में लैंड कर ही जाएगा, ठीक है। Except the 3 Chinese landings In the past 10 years all the successful landings in the moon happened in 66 से 76। Can you imagine? मतलब कि 76 के बाद आपको सिर्फ चाइना लैंड कर पाया है, और वो कितना लैंड कर पाया है आपको 3, ठीक है। तो ये, ये इंफॉर्मेशन रहना चाहिए। अब ये कुछ आपको सुपरलेटिव्स है, मतलब कि पहली सबसे ज़्यादा वो वाली बात। तो फर्स्ट लूनर फ्लाई बाई, मतलब कि चंद को देखते हुए निकल गया, वो कौन था? लूना 1। लूना 25 अभी क्रैश किया, मतलब लूना का एंशिएंट पास्ट बड़ा सही था, ठीक है। वो कब हुआ था? 1959 में। लूना 2 क्या किया था? First spacecraft to hard land, soft land नहीं, हार्ड लैंड, इसको हार्ड क्रैश कहिए, on the moon, that is on the surface. Luna 3 क्या किया था? First image of the moon of the hidden side. ये याद करने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन कल को लूना से कुछ क्वेश्चन आ गया तो एक सेट ऑफ डेटा आपके पास रहना चाहिए कि लूना का पास्ट अच्छा रहा है। फिर लूना 25 जो कि अभी हुआ है, modern Russia first attempt to land spacecraft on the moon has ended in failure. ये समझ रहे हैं ना, ये सब आपको सोवियत कर रहा है, ये आपको रशिया कर रहा है, ठीक है, दोनों में अंतर है। अपोलो 11 ये तो आपको पता ही होगा, ये जुलाई 16 1969, नील आर्मस्ट्रॉन्ग, एडविन एल्ड्रिन, ये बहुत लोग को नहीं पता होता है। माइकल कॉलिंस, ये आपको भी पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन आ सकता है कभी भी, ठीक है। 3 आदमी थे, दो का तो ये तो सबको ही पता होता है, इसमें भी कुछ लोग भूल जाते हैं, इसको तो जनरली याद ही नहीं रखते हैं, ठीक है। आई होप, uh, मैं आपको एक वेल ऑर्गेनाइज और वेल सेटअप आपको डेटा दे पाया होऊंगा और आप भी, uh, समझे होंगे बहुत चीज़ों को, सिर्फ रटिंग रटिएगा नहीं। और आई होप आपको ये क्लास अच्छा भी लगा होगा, तो लगा है तो शेयर करिए, लाइक करिए और बताइए अगर ऐसा क्लास अच्छा लगता है तो और जैसे न्यूक्लियर हुआ, बायोटेक्नोलॉजी हुआ और ऐसे टॉपिक्स पे और भी क्लास बनाओ या ना बनाओ। चलिए तब मिलते हैं अगले क्लास में।